30 साल से अगर कोई एक ही चीज स्टेगनेंट पे है कि भाई वहां गर्मी ही पड़ती है, वहां 30 साल से बर्फ ही पड़ती है, तो वहां का Climate हो चुका है, वो वेदर नहीं है। आप में से बहुत सारे कम लोग ऐसे होंगे क्या कहते हैं क्या Retreating, क्या Advancing Monsoon, हम तो सर तीन ही जानते हैं, बारिश आती है, सर्दी होती है, गर्मी होती है, बस यही तीन है। आप जम्मू कश्मीर जाइए, लद्दाख जाइए, हिमाचल जाइए, उत्तराखंड के ऊपर पार्ट में जाइए, आपको ठंड मिलेगी। जब यहाँ गर्मी होगी वहां ठंडा होता है, और जब यहाँ ठंड होगी वहां तो और ठंडा होता है। ऐसा गर्म में मछली आएंगे तड़फड़ा के ठंडे की तरफ भागेंगे, तो वहीं मछुआरे बैठ के अपना मछलियां निकाल लो, क्योंकि मछलियों को भी तो गर्म पानी से ऐसा उछलती ना, गर्म ठंडे से उछलती, तो वहां पे आपको बेस्ट फॉर फिशिंग मिलता है। धरती घूमेगी जोर जोर से, आप अगर अपने हाथ को ऐसे चलाएंगे तो आपके आसपास एक हवा फील होगी, तो हवा आपको दिख नहीं रही है पर आपको फील जरूर हो रही है कि है भाई साहब। आपकी तो नॉर्थ ईस्ट से ऐसे जा रही है, ये ऐसे जा रही है, ये इससे टकराएंगी टकराएंगी, ये इनको फोर्स करती, पानी दे पानी दे पानी दे रहे। हाय एवरीवन, क्या हाल चाल है आप सभी के? सो कैसे हैं आप लोग, कैसी चल रही है आप लोगों की पढ़ाई? अच्छी है, आप लोग अच्छे हैं, आप लोग फिट हैं, फाइन है, यही सबसे अच्छी बात है, क्योंकि एक अच्छे शरीर और अच्छी फिटनेस का होना पढ़ाई के लिए तो बहुत जरूरी है, है ना। सो, आज आपके साथ एक ऐसी ही टॉपिक, एक ऐसी ही बात को लेके आऊं जिसका फिट एंड फाइन रहना इंडिया के लिए बहुत जरूरी है, यानी कि Climate का। Climate एक ऐसा टॉपिक है बच्चों, बहुत आसान है, मैं यही कहूंगा। बस क्या है कि बच्चे इसलिए कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि ना ncert बुक में हर जगह यही लिखा हुआ है, एक जैसी चीजें है, मतलब यार कभी तो विंड्स ऊपर गई, कभी नीचे आ रही है, कब बारिश आ रही है, कब नहीं आ रही है, कुछ पता ही नहीं चल रहा है। बट कोई बात नहीं, आज हम पता चलवा देंगे कि भाई कौन सी चीज कहां से आ रही है, तो टेंशन नहीं रहने वाली है। एग्जाम में इस चैप्टर में आपके अच्छे मार्क्स बनेंगे, इस बात की मैं पूरी पूरी मतलब ऐसी विश करता हूं कि भाई आप लोग इसको चैप्टर को बहुत अच्छे से करके जाएं, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएं। आप अपने लेक्चर में जो भी मुश्किलें देखते आए होंगे अब तक या जो भी आपको डिफिकल्टीज रही हैं वो सारी आज खत्म कर दें। इसी कोशिश के साथ चलिए शुरू करेंगे आज का अपना ये लेक्चर। मैं आपका अपना टीचर जोगिंदर सिंह चाहर आप सभी का हमारे आपके इस प्यार भरे प्लेटफॉर्म फिजिक्स वाला पर और इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। बच्चे सारी वीडियोस आपकी अच्छी गई होंगी, ये वीडियो भी अच्छी जाएगी। समझते हैं इस टॉपिक को बिना किसी देरी के। Climate होने वाला है, क्या क्या करेंगे Climate में, आ जाइए। हम Climate में करेंगे बच्चों difference between climate and weather. बहुत आसान बात, बहुत आसान टॉपिक, बट बच्चों को अभी भी कंफ्यूजन है, उसे दूर कर देते हैं। Climate और वेदर में क्या फर्क है? मैं ये कहूंगा कि एलिमेंट्स तो सेम है, मतलब जो इसमें इंपैक्ट आता है वो इसमें भी इंपैक्ट आता है, जिन फैक्टर्स की वजह से आता है वो सेम है, चीजों में फर्क है पॉइंट ऑफ टाइम को लेके और टाइम ड्यूरेशन को लेके, वो है। Next is climatic controls. Her climate को कंट्रोल करने के लिए कुछ फैक्टर्स होते हैं, वर्ल्ड में भी है, इंडिया में भी है। वर्ल्ड के ये रहे, इंडिया के ये रहे, ठीक है, देखेंगे। नेक्स्ट is the season. आप सभी ने सुना है सीजन आया भाई, गर्मी का, बारिश का, Monsoon आया है, क्या कैसे रहा है, ये सब भी हम पढ़ने वाले हैं। इसके अलावा आपको देखेंगे तो इसके अलावा आपको एक टॉपिक और मिलेगा जिसका नाम है Distribution Of Rainfall. बहुत ही आसान टॉपिक है बच्चों, बहुत ही आसान है। Distribution Of Rainfall बहुत छोटा भी है, है ना, तो मैं इसको ऐसा साइड में अलग से लिख देता हूं। और एक और है monsoon as a unifying bond.
Monsoon as a unifying bond, कि कैसे Monsoon जो है पूरे देश को एकजुट रखता है, कैसे इसने सबको एक जैसा बनाया हुआ है, कैसे ये सबके लिए इंपॉर्टेंट है, ये हम देखने वाले हैं। बट बिना किसी देरी के आते हैं अपने पहले टॉपिक पर, difference between climate and weather. अब मैं आपसे क्या ही कहूं, आप खुद समझदार हैं, आप खुद समझदार हैं, आप ध्यान से सुनिएगा। वेदर क्या होता है? The state of the atmosphere over an area at any point of time. किसी एक समय पर किसी पर्टिकुलर एक इलाके का अगर आप एटमॉस्फेयर चेक कर रहे हैं पूरा कि भाई वहां पर कैसा माहौल, कैसा वातावरण है, तो आप बात कर रहे हैं वेदर की, ठीक है। Climate अलग है। Climate का मतलब ये आपने किसी एक एरिया के लिए ऐसा आपने 10 जगह एरिया का काउंट कर लिया, मतलब कि आपने एक से ज्यादा एरिया को काउंट कर लिया। टाइम ड्यूरेशन भी आपने लगभग 30 साल की सी ले ली है, 30 इयर्स तक का आप ले रहे हैं, से फॉर 30 इयर्स आपको देखेंगे 30 साल या 30 साल से ज्यादा का आप चेक कर रहे हैं, उसे Climate कहते हैं। सो यहां पर मैं अगर आपको समझाऊं बहुत सिंपल सी भाषा में, तो आप एक चीज समझिएगा कि ये एक थाली है खाने की, ठीक है, इसमें एक कटोरी है और दिन के हो रहे हैं ऐसे 12 बज रहे, ठीक है, दिन के 12 बज रहे, एक थाली है, एक कटोरी है। नाउ इसे हम कह सकते हैं कि ये वेदर की बात है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको समझने के लिए समझा रहा हूं कि एक पर्टिकुलर किसी एक चीज की बात हो रही है, एक पॉइंट ऑफ टाइम की बात हो रही है, एक पर्टिकुलर इलाके की बात हो रही है, तो वेदर है। Climate कैसा रहता है बच्चों? वही थाली है, उसमें तमाम कटोरियां हैं, और ये कटोरी क्या थी जो थी मैंने आपको बताया वेदर, यानी कि weather 1, weather 2, weather 3, weather 4। अगर मैं इन सबको ऐड कर दूं, सबको ऐड कर दूं, सम टोटल ऑफ वेदर, अगर मैं इन कंडीशंस को ऐड कर दूं तो आपका भी ये बच्चों ये सब मिला के बन जाता है Climate, ठीक है। वहां पे आप एक साल, एक हफ्ता, एक महीना ऐसा ले सकते हैं, यहाँ पे ऐसा 30 साल, 30 साल से ज्यादा। जैसे आपने देखा होगा कि मौसम तो हर रोज बदलता है, कभी ठंडा कभी गर्म, कैसा भी बदल रहा है। अब आप एक चीज सोचिए, जैसे हमने बात करी राजस्थान, जैसे हम राजस्थान कहते हैं तो हमारे मन में फीलिंग क्या आती है, यार कोई सूखा सा होगा इलाका, गर्मी होगी, रेत होगा। तो ये जो दिमाग में इमेज बनी ना, वो इसलिए बनी कि वहां पर 30 साल या 30 साल से ज्यादा से ऐसा ही है, तो हमने मान लिया कि वहां का Climate गर्म होता है। अगर वहां फ्लक्चुएशन रहती तो वो फिर वेदर की कंडीशन में आता, क्योंकि वेदर क्या है कि वो तो चेंज होने की कंडीशन में रहता है, बहुत जल्दी जल्दी, साल दो साल महीना हफ्ता ऐसे चेंज होता है। बट 30 साल से अगर कोई एक ही चीज स्टेगनेंट पे है कि भाई वहां गर्मी ही पड़ती है, वहां 30 साल से बर्फ ही पड़ती है, तो वहां का Climate हो चुका है, वो वेदर नहीं है। Weather day to day basis पे चेंज होने वाली चीज है, Climate ऐसे चेंज नहीं होती है। I hope आपको दोनों का फर्क समझ में आ गया होगा। The sum total of all weather conditions and variations over a large area, बड़े एरिया पे जैसे हमने बड़ी थाली गिनी, बड़े एरिया में क्या कंडीशंस में चेंज आ रहा है वो Climate बनता है।
ठीक है। सो Climate एंड Weather में डिफरेंस क्लियर है। वेदर एक जगह का होता है, किसी पर्टिकुलर टाइम का होता है। Climate एक लॉन्ग ड्यूरेशन का होता है, बड़े एरिया का होता है। सम टोटल ऑफ वेदर होता है, मतलब भाई इधर का ऐसा, इधर का ऐसा, अच्छा यहाँ का तो पूरा मौसम ही ऐसा है, है ना, किसी एक जगह की बात ही नहीं कर रहे। Now what are the elements of weather and climate, क्या एलिमेंट्स होते हैं, मतलब किन की वजह से ऐसा इंपैक्ट आता है। सो देखिए टेम्परेचर Climate में भी चेंज होता है, वेदर पे भी होता है इंपैक्ट। एटमॉस्फेरिक प्रेशर यहां भी होता है, यहां भी होता है। विंड जो है, हवा वेदर के लिए भी वही है, Climate के लिए भी वही है। अब सोच रहे होंगे तो कैसे, तो एक बात सोचिए, हमने क्या बोला, वेदर एक पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट हो गया, ये सब आपने गिन लिए, तो इन सब का टोटल करके ही तो Climate बन रहा है, क्योंकि सम टोटल ऑफ वेदर तो सम टोटल ऑफ ये कंडीशंस का भी Climate में बनेगा। नेक्स्ट इज ह्यूमिडिटी, नमी जो होती है, प्रेसिपिटेशन जो कुछ ऊपर आसमान से गिरता है। तो ये सब चीजें जो हैं दोनों में कॉमन होती हैं, बस फर्क क्या है, ये एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम का है, पर्टिकुलर एरिया का है, ये बड़े एरिया का है, एक बड़े समय का है, लगभग तीस साल, तीस साल से ज्यादा। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? बहुत सिंपल है, टफ कुछ नहीं है। सो, आपसे question पूछूंगा मैं, अब आपके लिए होमवर्क मानिए, आप लोगों को कमेंट सेक्शन में मुझे ये बताना है बच्चों कि राम एक पर्सन है, he has observed dash conditions fluctuate very often within a day. एक दिन की बात हो रही है, जैसे कि आज मान लीजिए मंडे है, जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल आज मंडे है, मंडे को एक पर्सन खड़ा है राम, और इसके सामने जो मौसम है ना, जो वेदर है, मतलब वेदर है, Climate है, जो भी है, वो फ्लक्चुएट हो रहा है, मतलब कि बहुत ज्यादा बदल रहा है day by day, within a day मान लीजिए, डे बाय डे मान लीजिए, एक ही दिन में सुबह गर्मी थी, रात तक आते थे ठंड होगी, तो मैं इसे Climate कहूं या वेदर कहूं, आपको इसका जवाब देना है, और जो बच्चा जवाब देगा वो बहुत अच्छा बच्चा है। तो चलिए जवाब सबको देना है। So on the basis of generalised monthly atmospheric conditions, तो मंथली जो एटमॉस्फेरिक कंडीशन बदलती है हम उसके हिसाब से <coughs> सॉरी ईयर को तीन पार्ट में डिवाइड कर लिया, मतलब तीन सीजन में बांट लिया। हम तो तीन ही सीजन मानते हैं, आप में से बहुत सारे कम लोग ऐसे होंगे क्या कहते हैं क्या Retreating, क्या Advancing Monsoon, हम तो सर तीन ही जानते हैं, बारिश आती है, सर्दी होती है, गर्मी होती है, बस यही तीन है। तो हम वही बेस पे जनरलाइज, मतलब जनरली जो लोग मानते हैं, बोलते हैं सर्दी आ गई, गर्मी आ गई, बारिश आ गई, बस ये तीन सीजन हमने मान रखे ईयरली बेस पे कि इन तीन में पूरा साल हमारा कट जाता है। So do you know what type of climate India has and why it is so? अगर मैं आपसे ये कहूं कि इंडिया का जो Climate है, जलवायु है, वो किस प्रकार की है, कैसी है और है तो क्यों है, तो आप मुझे बताएंगे कि कैसी है। कमेंट सेक्शन में फटाफट बताइए कि क्या मैं सही बोल रहा हूं कि जो Climate ऑफ इंडिया है ना बच्चों, वो कैसी है बच्चों, वो Monsoon टाइप है। वो कैसी है? वो Monsoon टाइप है। कैसी है बच्चों? वो है Monsoon टाइप। अब सर Monsoon क्या है, इतनी नई नई चीजें मत बताओ बारी बारी। अभी हम Climate और वेदर समझ गए, अब आपने अचानक से Monsoon बता दिया। This is cheating, naughty teacher. चलिए, सो इन एशिया की बात करें जिसमें हम भी हैं, so this type of climate जो है मेनली कहां मिलता है आपको? In the south and south east Asia. South and south east Asia बोले तो आप देख सकते हैं आपको ये वाला जोन और आपको ये वाला जोन, यहां पर आपको जो Climate मिलता है वो Monsoon टाइप मिलता है। Monsoon क्या है ये आप जानने की बहुत इच्छा हो रही होगी, बहुत इसे टेंशन हो रही होगी, Monsoon तो बता दो कि क्या हो Monsoon, ऐसा क्या है। तो चलिए Monsoon को भी समझ लेते हैं बच्चों, Monsoon को भी समझ लेते हैं। तो आपके सामने बना हुआ है एक इमेज, एक पिक्चर, Monsoon कैसा रहता है। पहले तो सुन लीजिए, Monsoon जो है एक अरबी शब्द से निकला हुआ शब्द है जो कि मौसम है, मौसम से बना Monsoon, और मौसम है एक अरबी वर्ड जिसका मतलब होता है season, which means season. Season समझते हैं, जैसे आपने रेनी और विंटर पढ़े थे वैसे ही है। अब आप भूल के भी ये मत कहना आंख बंद करके कि रेनिंग का मतलब ही यही है, बारिश आना मतलब Monsoon आ गया, ऐसा नहीं है बच्चों, वो भी एक सीजन है। कौन? Monsoon is also a season. Monsoon क्या होता है? It means seasonal reversal in the wind direction during a year. क्या लिखा है? सीजनल। सीजन मतलब वही सर्दी गर्मी बारिश, ठीक है। सीजनल रिवर्सल, रिवर्सल का मतलब क्या होता है? मैंने गाड़ी रिवर्स में डाली तो गाड़ी किधर जाएगी? पीछे जाएगी। अरे गाड़ी पीछे जाने के लिए पहले गाड़ी आगे भी तो जानी चाहिए, तब तो रिवर्स करूंगा। ऐसे क्या रिवर्स रिवर्स में थोड़ी चलूंगा, आगे भी चलेगी गाड़ी है तो आगे भी चलेगी। तो Monsoon है तो Monsoon आगे भी जाएगा पीछे भी जाएगा। सीजनल रिवर्सल, जाना और आना, विंड का जाना और आना जो है ज्यादातर आप देखेंगे वो Monsoon की कंसिडरेशन में होता है, क्योंकि जो Monsoon गया है वो वापस भी आएगा। जिस सीजन में वो रिवर्स करके वापस आ रहा है वो Monsoon कहलाता है। मतलब कि जो Monsoon गया था, जो विंड्स गई थी, जब वो वापस आएंगी तो Monsoon कहलाएंगी। इन समर में बात करें तो मरकरी यानी जो गर्मी का जो तापमान है आपको 50 डिग्री सेल्सियस तक मिल जाता है बच्चों राजस्थान में। आप देख लीजिए हमेशा इतना बना रहता है, इसलिए कहते हैं वहां का Climate बड़ा हॉट है। वहीं जम्मू कश्मीर की बात करें तो 20 डिग्री सेल्सियस तक आपको रात में देखने को मिल जाता है। वहीं द्रास में माइनस फोर्टी फाइव तक, मतलब इंडिया में यहाँ वेरिएशन देखिए कितनी है, एक तरफ इतनी गर्मी, एक तरफ इतनी सर्दी, माइनस तक टेम्परेचर जा रहा है। और सुनिए, so there are variation not only in the form of form and types of precipitation but also in its amount and the seasonal distribution. क्या मतलब है इसका? देखिए प्रेसिपिटेशन का मतलब क्या है? ऊपर से बारिश का आना, गोले का आना, ओले मतलब गोले, ओले, ऐसा ओले ही समझ लो, ओले का आना, ओले और बारिश दोनों मिलके आना, फॉग का आना, कुछ भी ऊपर से आ रहा है वो प्रेसिपिटेशन है। प्रेसिपिटेशन मतलब ऊपर से कुछ टपकेगा, ठीक है, प्रेसिपिटेट हो गया। अब आप मुझे बताइए, क्या ऐसा पॉसिबल है कि जितनी बारिश यूपी में मिले, जितनी बारिश बिहार में मिले, जितनी बारिश दिल्ली में मिले, क्या उतनी बारिश जम्मू कश्मीर में भी मिले? क्या उतनी बारिश हमको असम की तरफ भी मिले? क्या उतनी बारिश हमको मणिपुर में मिले, गुजरात में मिले, राजस्थान में मिले, मुंबई में मिले?
साउथ में मिले। क्या ये पॉसिबल है? नहीं पॉसिबल है। एक जैसी बारिश नहीं हो सकती, यानी कि जो उसका अमाउंट है, जो अमाउंट ऑफ प्रेसिपिटेशन है, जो उसकी अमाउंट क्वांटिटी है, वो एक जैसी नहीं होती। एंड द सीजनल डिस्ट्रीब्यूशन भी अलग है, कभी कहीं बारिश होती है, कभी कहीं बारिश होती है। पूरे इंडिया में कोई रिमोट थोड़ी है कि ऐसा बटन दबाया तो सारे स्टेट में एक साथ बारिश हो जाएगी, ऐसा भी नहीं है। सो, उसका फॉर्म बोले तो हिमालय में ओले बरसते हैं, दिल्ली में बारिश होती है, कहीं पर बूंदा बारिश और बर्फ दोनों होती है। तो जो उसके ऊपर से टपकने का जो फॉर्म है, जो रूप है, जो फॉर्म है, जो टाइप है, वो ओले भी हो सकता है, बारिश भी हो सकती है, ओले बारिश दोनों हो सकते हैं, बड़े बड़े गोले भी हो सकते हैं, है ना। एंड टाइप्स ऑफ प्रेसिपिटेशन देखिए आपको बारिश का आना प्रेसिपिटेशन है, ओले का आना, ओले बारिश दोनों का आना, तो ये होता है। तो आपको बारिश मिले, बर्फ मिले या ओले मिले, ये हर जगह पे एक जैसे नहीं होते हैं, अलग अलग क्वांटिटी अलग अलग फॉर्म में आते हैं। जैसे कि अगर मैं हिमालय की बात करूं तो यहां पर जो कुछ प्रेसिपिटेट होता है वो बच्चों होता है स्नो के रूप में, ऊपर वाले इंडिया का ऊपर वाले हिस्से में, ठीक है। बाकी अगर पार्ट में आप बात करें तो आपको रेनिंग देखने को मिलती है। भाई हिमालय और हिमाचल जैसे एरिया जैसी बर्फ तो कहीं नहीं मिलती ना, और खासकर कि हिमालय पार्ट जो ऊपर की अगर मैं बात करूं वहां तो हमेशा ही बर्फ रहती है, अब यहां तो रहती नहीं। तो आप ये समझ सकते हैं कि एक जैसी फॉर्म ऑफ प्रेसिपिटेशन नहीं है। So if you talk about the amount of precipitation, amount मतलब बारिश कहीं पर कितनी हुई, ओले कितने पड़े, सो हमें वहां पर भी आपको वेरिएशन देखने को मिलेगी। रीजन ये है कि जितना आप हाइट में ऊपर जाते जाएंगे उतना आपको ठंडा, उतने ओले, उतनी बर्फ। सो, अगर हम बात करें यहां पर तो 400 सेंटीमीटर से ज्यादा बारिश होती है मेघालय में, इतनी पूरे इंडिया में नहीं होती। तो सर वेरिएशंस है, क्योंकि मेघालय में ज्यादा है, बाकी जगह कम है, यही तो है वेरिएशन। वेरिएशन मतलब डिफरेंस, कि मतलब कहीं ज्यादा कहीं कम, एक जैसा नहीं है, इक्वल नहीं है, है ना। लद्दाख की बात कर ले तो 10 सेंटीमीटर से भी कम है। अब देखिए यहां ओले ज्यादा है, वहां ओले नहीं है, वहां क्या नाम बारिश ज्यादा है, यहां बारिश नहीं है। वेरिएशंस हैं in amount of precipitation and form, अब आप समझ सकते हैं। तो यहां पर आपको क्या चेंज मिला, अमाउंट एंड फॉर्म में आपको चेंज देखने को मिल गया, है ना, कि एक जैसा नहीं है। वेस्टर्न राजस्थान में भी 10 सेंटीमीटर से कम बारिश है, तो हम ये मान सकते हैं कि भाई यहां पर अमाउंट ऑफ प्रेसिपिटेशन जो है वो भी वेरी करता है, है ना, वो वेरी कर रहा है, एंड उसका जो फॉर्म है वो भी बच्चों वेरी कर रहा है। फॉर्म मतलब तरीका, यहां बारिश के रूप में बढ़ रहा है, वहां ओले के रूप में बढ़ रहा है। याद रहेगा कि नहीं रहेगा? याद रहेगा कि नहीं रहेगा बताओ? याद रखोगे? वादा करो याद रखोगे। चीजें डिफिकल्ट नहीं बनानी, आसान बनानी है। Most part of the country, जो देश का लगभग हिस्सा है, that receive rainfall from June to September. पूरा देश लगभग जो है जून से सितंबर में आपको बारिश देखने को मिलती है। पर तमिलनाडु भी तो इंडिया का पार्ट है, फिर उसके साथ ऐसा क्यों है कि उसका जो लार्जर हिस्सा है उसको जो बारिश मिलती है वो मिलती है अक्टूबर और नवंबर में, जिसे हम लगभग सर्दी का महीना नहीं कहते। इस टाइम तक तो हमारे यहां सर्दी आ लेती है, वहां अब बारिश हो रही है, हमारे यहां तब बारिश हो रही है। क्यों बोला था? क्योंकि जो प्रेसिपिटेशन का जो टाइम है, जो सीजनल डिस्ट्रीब्यूशन है बच्चों, वो भी तो डिफर है, वो भी तो अलग है।
भाई कहीं किसी मौसम में बारिश, कहीं किसी मौसम में बारिश, मतलब कि किसी कहीं महीने बारिश, किसी किसी महीने में कहीं और बारिश हो रही है। यही है टाइप्स का अलग होना, प्रेसिपिटेशन ओले और बारिश के रूप में, कहीं जून में बारिश, कहीं अक्टूबर में बारिश, कहीं सर्दियों में बारिश, कहीं गर्मियों में बारिश, कभी कहीं ज्यादा बारिश, कभी कहीं कम बारिश, कहीं बर्फ के गोले हैं, कहीं नहीं है। ये आपको याद रखना चाहिए। सो, क्या आप जानते हैं seasonal contrast are more in the interior part of the country या interior of the country. Seasonal contrast का मतलब यह है कि जो बारिश, ओले और जो ये सब फीचर आप देखे प्रेसिपिटेशन, ये इंटरनली तो बहुत फ्लेक्सिबल मिलते हैं। मतलब फ्लेक्सिबल मतलब कहीं तो ज्यादा, दिल्ली में आप देख लीजिए ठंड पड़ती है तो इतनी ठंड पड़ती है भाई कुकड़ के मर गए, और गर्मी पड़ी तो इतनी गर्मी पड़ी कि वैसे मर गए। तो मतलब सब कुछ इतना ज्यादा फ्लक्चुएशन में क्यों है कि ज्यादा हद से ज्यादा ही मिल रहा है सब, ऐसा क्यों नहीं कि मॉडरेट मिल जाए, ना ज्यादा सर्दी ना ज्यादा गर्मी। तो वो जो आपको इंटीरियर पार्ट में मिलता है, एक्सटीरियर पार्ट का मतलब ऐसा कोस्टल के किनारे आप जाएंगे तो बच्चों आपको यहां पर उतना चेंजेस नहीं मिलता। इन एरियाओं में क्या मिलती है आपको, मॉडरेशन देखने को मिलती है, मतलब इक्वल इक्वल सा ठीक ठाक सा मिलता है। So decrease in rainfall from east to west in northern plains. जब आप बारिश की क्वांटिटी देखेंगे तो आपको एक चीज नजर आएगी कि सर ईस्ट टू वेस्ट जब हम जाते हैं, ईस्ट टू वेस्ट का मतलब बच्चों ये है, जैसे आप जब यूं जाएंगे फ्रॉम ईस्ट टू वेस्ट तो जो रेनफॉल का जो अमाउंट है वो डिक्रीज होता है। जो रेनफॉल का जो अमाउंट है बच्चों वो डिक्रीज होता है। अब क्यों होता है तो सुनिए, जब ये विंड्स यहां से जाती हैं अपने साथ पानी लेके तो यहां पर आपको मिलती है गारो खासी जयंतिया हिल्स, वो है पक्की चट्टाने, उनसे जब ये टकराती है तो यहां बारिश होती है। उसके बाद जब ये टर्न करती है गंगा वैली की तरफ तो इनको इतनी बारिश नहीं करती है, इसीलिए रेनफॉल का अमाउंट जो वो डिक्रीज होता जाता है। अब कारण ये भी समझ लीजिए कि भाई ये तो यूं चल रही है ना, अब यूं चल रही है, यूं जाएंगी और यूं पहाड़ आएगा तो टकरा के बारिश होगी। पर अगर ये भी यूं ही चल रही है और हिमालयाज भी यूं ही चल रहे हैं तो भाई टकराने का मौका नहीं है, तो बारिश भी तो कम होगी, होगी कि नहीं होगी? सिंपल स्पष्ट शब्दों की बात करें तो आप एक बात समझिए, चलो थोड़ा सा ऐसा बनाने का ट्राई कर रहे हैं बच्चों।
आई होप कि थोड़ा सा थोड़ा सा टेढ़ा हो रहेगा, बट कोई बात नहीं, बट कोई बात नहीं, बना रहे हैं, ड्राइंग ड्राइंग इज ड्राइंग। चलिए, तो जब साउथ वेस्ट Monsoon विंड्स इधर से चलती हैं, इधर से ऐसे चलती हैं, ठीक है, तो ये क्या है कि इधर आपका ये जो जोन पड़ गया, मैं इसे कहूंगा, इधर ऐसा मैं लाइन बना रहा हूं, है ना, ये जो जोन है ये आपका आप जानते हैं जो दो येलो लाइन है, और इसमें आपका कोई और कलर ढूंढते हैं। चलिए, ये आप जानते हैं ये वाली जो येलो लाइन है ये है वेस्टर्न घाट्स, ये जो है आपकी ईस्टर्न घाट्स, ये इधर आपका कोरोमंडल कोस्ट। मैं एग्जैक्ट मैपिंग नहीं कर रहा हूं बच्चों, तो डोंट वरी, उस पर मत जाइएगा। इधर आपको मान लो ऐसा हिल्स मिल गई ऐसे ऐसे, मैं जस्ट एक रफ फिगर कर रहा हूं ऐसा समझाने के लिए, परफेक्ट मत मानिएगा अभी इसको। इधर आपकी ये गंगा वैली हो गई, गंगा वैली हो गई। अब आप एक चीज समझिए कि आपने ऐसे ये विंड्स कही, ठीक है, अब ये टकराएंगी सबसे पहले आपको कहां पे टकराएंगी, ये टकराएंगी इससे, क्योंकि वेस्टर्न घाट मतलब पहाड़ियां इधर भी हैं, इधर से टकरा के इधर मिल गई आपको साउथ वेस्ट, ये मैं लिख देता हूं साउथ वेस्ट Monsoon विंड्स हैं, ये साउथ वेस्ट Monsoon विंड्स हैं, ये इससे टकराती है वेस्टर्न घाट से, तो इधर मिलता है रेनफॉल, ठीक है। अब जो इनको पास करके आगे जैसे जाएंगी, जब ये निकलेंगी तो ये मान लो ऐसा आपका ये गई, ये यहां तक पहुंची, जब ये यहां टकराएंगी तो आपको यहां होगी बारिश। तो इसीलिए कहते हैं कि मौसिन राम जैसे में, मैं ऐसा रफ फिगर बना रहा हूं, इसको मत जानिएगा, ऐसा टोटल में आप बना सकते हैं। मौसिन राम में आपको जो है वो क्या मिला, हैवी रेनफॉल देखने को मिला। क्या मिला, हैवी रेनफॉल देखने को मिला, दैट इज ओवर 400 सेंटीमीटर, ठीक है, 400 सेंटीमीटर से आपको बारिश देखने को मिली, क्योंकि इधर पहाड़ी इसकी डायरेक्शन में थी। अब क्या होगा, अब ये पहाड़ियां से टकरा के ऐसे टर्न हुई, ये टर्न हुई। अब गंगा वैली के घाट के साथ साथ ये चलती जाएंगे, चलती जाएंगे, चलती जाएंगे, तो इधर अपना बारिश आप देखेंगे ईस्ट टू वेस्ट आपको जाने में जो है वो बारिश कम होती है। इसीलिए राजस्थान जैसा एरिया जैसा आप ये देख रहे हैं, यहां पर आपको बारिश जो है वो लेस देन 10 सेंटीमीटर से भी कम होती है। इस एरिया में भी यही रीजन है, लेस देन 10 सेंटीमीटर, क्योंकि उधर कोई पहाड़ी नहीं था, अगर इसके रास्ते में कुछ होता टकराते तो शायद वहां बारिश होती। आई होप आपको ये समझ में आ गया कि नहीं आ गया, मुझे बताइए, आपको समझ में आ गया कि नहीं आ गया? उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये परफेक्टली समझ में आ गया कि विंड्स का जाना ऐसे टकरा के आना, इसलिए यहाँ पे बारिश कम है, यहाँ पे बारिश ज्यादा है, यहाँ पे बारिश ज्यादा है। अब बारिश ज्यादा जहां पर है उन्हें ऐसा हम हाईलाइट कर लेते हैं, ये बारिश ज्यादा है, यहां बारिश ज्यादा है।
चलते हैं आगे की तरफ बच्चों, चलते हैं आगे की तरफ। तो ये फीचर हमारे क्लियर हो चुके हैं। क्लाइमेटिक कंट्रोल मतलब Climate को कंट्रोल वाले जो फैक्टर्स हैं वो कौन कौन से बच्चों। Latitude मतलब ऐसा लेवल पे आप कहां खड़े हैं भाई, प्लेन एरिया पे खड़े हैं आप, किसी हाइट पर खड़े हैं, Latitude. Altitude वही हाइट पर आप कितने पे खड़े हैं। Pressure & Wind System, कहां पर कितनी हवाएं चल रही हैं, कितना उनमें दाब है, कितना उनमें प्रेशर है, वो सब आपको देखना पड़ता है। समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं? सब आपको देखना पड़ता है। Next is distance from the sea. अब डिस्टेंस फ्रॉम द सी का मैंने आपको पहले ही बताया कि जितना जितना आप समुद्र से दूर होते जाएंगे उतना ही आप कॉन्टिनेंटलिटी फील करेंगे, कॉन्टिनेंटलिटी फील करेंगे। कॉन्टिनेंटली क्या होता है, हॉट के टाइम पे वेरी हॉट, जब गर्मी पड़ रही हो समर में वेरी हॉट, और जब कोल्ड ठंड हो तो वेरी कोल्ड, मतलब इतना एक्सट्रीम वेरी कोल्ड। ऐसा यहां पर रहेंगे तो यहां पर आपको क्या मिलेगा, बहुत ही मॉडरेट मिलेगा। यहां पर आपको क्या मिलेगा, टेम्परेचर मॉडरेट मिलेगा, ना ज्यादा गर्मी ना ज्यादा ठंड। Next is ocean current. Current कैसे, ऐसा करंट देने से ऐसा आप हिलते ना, वैसे पानी में अगर वेव्स बन के तैरते जाएं, टाइड्स बन जाएं, तो वो करंट फॉर्म में चला जाता है, ठीक है। Next is relief feature. Relief feature मतलब जैसे आपका कहीं माउंटेन है, कहीं हिल है, कहीं प्लेन है। रिलीफ का मतलब ये है जो फिजियोग्राफिक डिवीजन आपको दिख रहे हैं लैंड पर, उन्हें हम रिलीफ फीचर कहते हैं। तो इनसे फर्क होता है। अब रिलीफ फीचर क्या, आप देख लो, एक माउंटेन पे खड़े होकर आप देखोगे तो आपको ठंडा फील होगा, प्लेन एरिया पे देखोगे तो आपको गर्म फील हो जाएगा, है ना। ओशियन करंट, जहां गर्म करंट चलेंगे तो उसके आसपास गर्म पानी बहेगा, जहां ठंडे पानी होंगे वहां ठंडा बहेगा। अब ठंडा और गर्म की क्या कहानी है वो आपको देखनी है, ठंडा और गर्म की क्या कहानी है वो देखनी है। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? इस पे हम इंडिया पे भी देखेंगे क्या कैसा है, थोड़ा सा ब्रीफ डिस्कशन लेते हैं। Latitude कैसा है कि due to curvature of the earth, curvature मतलब ऐसा आपको अर्थ जो दिख रही है ऐसा अंडाकार शेप में, तो आप देखेंगे कि जो बीच का है इक्वेटर है, यहां पे तो सन रेस ऐसा डायरेक्ट पड़ती है, तो ये एरिया जो आपका ट्रॉपिकल एरिया में आ जाता है, ये जो एरिया आपका क्या आ जाता है ट्रॉपिकल एंड ट्रॉपिकल। उसके नीचे आपका सब ट्रॉपिकल, ऐसा लाइन से थोड़ा सा डिफरेंस कर देते हैं, ये ट्रॉपिकल है, बहुत गर्म, क्योंकि सन रेज यहां से सीधी ऐसा डायरेक्टली पड़ती है। उसके ऊपर आप देखेंगे सब ट्रॉपिकल, सब ट्रॉपिकल, उसके ऊपर तो आपको पता ही है, फिर पोलर ऐसा, इधर पोलर, पोलर मतलब ऐसा ठंडा। तो जो अर्थ के बिल्कुल बीच का पार्ट पड़ जाता है इक्वेटर, वहां पे सूरज की रोशनी तेज पड़ती है तो वहां पे रहती है गर्मी। So due to curvature of earth आप देखेंगे amount of solar energy received varies according to latitude. अब आप वेरीज क्यों करेगी, देखिए जैसे जैसे शेप है, यहां ज्यादा है, फिर यहां ऐसा ऊपर की तरफ ऐसे जाएगा तो सूरज की रोशनी ऐसे ऐसे जाते हुए तो कम लगेगी ना, डायरेक्ट पे ज्यादा गर्मी रहेगी। इस जोन में आपको जो है वो ज्यादा गर्मी रहेगी, इस जोन में ज्यादा गर्मी रहेगी। सो एज ए रिजल्ट क्या होगा, जो एयर का जो टेम्परेचर है, जो हवा है वो डिक्रीज करेगी from equator towards the pole. Air का टेम्परेचर मतलब एयर गर्म होगी या ठंडी होगी, जितना जितना ऊपर आप हाइट पे जाएंगे उतनी ठंडी होगी। हम जब अगर दिल्ली से लद्दाख चलें तो आपको एयर का जो टेम्परेचर दिखेगा, एयर का जो गरम नरम दिखेगा, अगर यहां पे प्लस मतलब गरम है तो यहां जाके मतलब कोल्ड हो जाएगा। झूठ तो नहीं बोला मैं, आप लोग गए होंगे, झूठ तो मैंने नहीं बोला। चलिए अगला देखते हैं। तो आप ये देख सकते हैं कि हवाओं का कैसे जोन आप देखेंगे अभी कि विंड्स ऐसे आती हैं और ऐसे मूव करती हैं, ऊपर से आते हैं ऐसे मूव करती हैं ड्यू टू कोरियोलिस फोर्स, वो भी पढ़ेंगे, बट ये तो एक इमेज है। चलिए Altitude मतलब ऐसा हाइट का जैसा कैसा रहेगा। So as we move from surface of the earth, जैसे जैसे हम प्लेन एरिया सरफेस से ऊपर की तरफ चढ़ते जाएंगे, कहां जाएंगे? To higher altitude, Delhi to Ladakh Leh. Atmosphere हमें क्या मिलेगा? लेस डेंस मिलेगा। Atmosphere become less dense and temperature जो है वो डिक्रीज हो जाता है। जहां भी एटमॉस्फेयर लेस डेंस होगा वहां टेम्परेचर हमेशा ही डिक्रीज रहेगा। हिल्स इसीलिए ठंडी होती हैं प्लेन एरिया के मुकाबले। आप देख लीजिए, चाहे गर्मी हो चाहे सर्दी हो, वो हमेशा ही प्लेन के मुकाबले ठंडी रहेंगी। आप जम्मू कश्मीर जाइए, लद्दाख जाइए, हिमाचल जाइए, उत्तराखंड के ऊपर पार्ट में जाइए, आपको ठंड मिलेगी। जब यहां गर्मी होगी वहां ठंडा होता है, और जब यहां ठंड होगी वहां तो और ठंडा होता है। ठीक है, सो Altitude का ये फर्क होता है। Next is pressure and wind system. So the pressure and wind system of an area depend upon the latitude and altitude of the place. Plain area पे खड़े होकर हमको कितनी हवा फील होती है, आप देख लीजिए भाई, हम घिरे होंगे पहाड़ ऊपर से ऐसा बर्फ बर्फ आएगी तो हम घिरे रहेंगे। कहने का मतलब अगर मैं इसको आपको समझाऊं, ये एक घर है, ठीक है, ये एक घर है, आप यहां खड़े हैं तो आपको कितनी हवा आ जाएगी पास होगी, इन घरों से टकरा के इधर उधर हो जाएगी। तो आपको प्लेन एरिया पे तो उतनी हवा नहीं मिलेगी ना, ना उतना प्रेशर फील होगा। आप जब इस छत पे खड़े हो जाएंगे तो आपको हवा भी तेज लगेगी। जब हम हिल्स पे जाते हैं, Altitude पे जाते हैं, तो हमें ऐसा लगता है ऑक्सीजन की कमी हो रही है, क्योंकि हम पे टेम्परेचर का ऐसा दबाव प्रेशर पड़ता है ना ऊपर से, क्योंकि वहां पे तो ऐसा खत्म मामला गैस का, तो ऊपर तो सब दबाव है। तो जितना आपकी Altitude होगा वैसा आपके हिसाब से टेम्परेचर, वैसा आपके हिसाब से प्रेशर विंड सिस्टम पे भी फर्क करेगा। जैसा आपका Latitude होगा, आप पोल्स की तरफ चले गए तो आपका Latitude वहां पे तो और ठंडा रहेगा ना, तो वहां पे ऐसे ही रहेगा। सो Latitude एंड Altitude का ये फर्क होता है। I hope आप समझ गए होंगे कि हम एक हाइट पे जाके खड़े होके फील कर रहे हैं टेम्परेचर को, तो आपको दबाव फील होगा कि सांस नहीं आ रही है। वहीं आप प्लेन एरिया में तो, तो यार अच्छी सांस आई। बहुत सारे लोगों को जब अमरनाथ की यात्रा जाते हैं तो हेल्थ चेकअप होता है, वो इसीलिए चेक कर रहे थे कि भाई ऊपर जाके सांस नहीं आई, थोड़ा बहुत ऐसा किसी को प्रॉब्लम है तो नहीं जाओ, क्योंकि वहां नहीं मिलेगा तो फिर लफड़ा हो जाएगा। सो नेक्स्ट देखते हैं बच्चों। सो ये तो हमारा इक्वेटर का है, जैसे जैसे हम ऊपर जाते जाएंगे आपको उतना ही लेवल में प्रॉब्लम होगी। तो Altitude ये प्रॉब्लम करता है, क्योंकि आप देखेंगे ये इक्वेटर का है, तो आपको ये जो जोन है, ये जो जोन है बच्चों, ये आपको सेंट्रल पार्ट है, जो जिसकी वजह से आपका northern hemisphere and southern hemisphere रहता है, जो कि बहुत बेसिक है। इंडिया जो हमारा इस जोन में है, ऊपर की तरफ है, तो यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा कि अगर आपसे ये पूछ ले कि इंडिया किस जोन में, तो आप देखिएगा ऐसा बीच में अगर आप ऐसा कर लेंगे तो आपको मिलेगा कि यार इंडिया जो वो north eastern, north easterly winds में आता है वैसे कंप्लीटली। ये तो वैसे मैंने ऐसे लाइन बना दी है, बट आपको देखने को मिलेगा ये नॉर्थ ईस्टर्न ईस्टर्ली विंड्स के जोन में आता है। तो वहां पे आपको जो है पोजीशन ऐसे पता होनी चाहिए, इसे तो हम एग्जैक्ट करेंगे तो आपको पता चल जाएगा, बट ठीक है, ये एक पोजीशन है। चलते हैं आगे बच्चों।
Distance From the sea, मैंने आपको पहले ही बोला समुद्र से आप जितना दूर जाओगे उसमें आपको क्या फील होगा, कॉन्टिनेंटलिटी फील होगी। क्या फील होगी? कॉन्टिनेंटलिटी फील होती है, यानी कि very hot during summers and very cold during winters. So as distance from sea increases, जितना जितना आप समुद्र से दूर जाते जाओगे उसकी मॉडरेशन जो फीलिंग है, इन्फ्लुएंस है, वो घटता जाएगा। यहां से आप जितना दूर जाओगे अंदर की तरफ उतना मॉडरेशन घटता जाएगा। एज ए रिजल्ट क्या होता है, लोगों को फील होता है कॉन्टिनेंटलिटी। कॉन्टिनेंटलिटी क्या होता है, गर्मी आएगी तो इतनी गर्मी आएगी, जैसे दिल्ली में बेहाल हो जाता है, यूपी में बेहाल हो जाता है, और सर्दी आएगी तो ऐसी आएगी फिर फिर सुनने को मिलता है ठंड में कुकड़ के इतने मर गए। समझ रहे हैं? कॉन्टिनेंटलिटी होता है एक्सट्रीम कंडीशन होती है, सर्दी हो तो बहुत सर्दी, गर्मी हो तो बहुत सर्दी, ये होता है Distance From Sea से दूर जाने पर। Next is ocean current. Any coastal area, जो भी कोस्टल एरिया है विद वार्म और कोल्ड करंट्स, है ना, will be warmed और कूल्ड। मान लीजिए ऐसा इंडिया का मैंने ऐसा रफ बना दिया, यहां पे आपका क्या चल रहा है, ऐसा कोल्ड करंट है फॉर एग्जांपल, तो यहां का जो टेम्परेचर होगा बच्चों वो भी ठंडा होगा, क्योंकि पानी से, कूलर के पानी से कैसा होता है, कूलर का आप पानी भरते हो, आपको सूखा कूलर चलाने पे गर्म फील आता है, क्योंकि नो वाटर, भाई गर्म था तो गर्म ही है ना, और गर्म पानी भी डाल दोगे तो आपको गर्म हवा ही मिलेगी। बट अगर आपने उसमें आइस वाटर डाल दिया, कूल वाटर डाल दिया, चिल्ड वाटर डाल दिया, तो आप देखना आपको कूलर ठंडी हवा देगा। तो जब यहां कोल्ड करंट रहेगा तो यहां पर आपको कोल्ड जो है टेम्परेचर बना रहेगा। बट अगर यहां पर आपको वार्म करंट है, फॉर एग्जांपल आपको यहां पर वार्म करंट आ गया, तो इस एरिया में टेम्परेचर कैसा बना रहेगा, Climate कैसा रहेगा, वार्म रहेगा। भाई हवा से ही तो पानी का मॉइस्चर वो चलना है, तो उधर कैसा रहेगा मॉइस्चर, ऐसे ही बनेगा मॉइस्चर। तो वो सब गर्म वैसा ठंडा जब डिपेंड करता है। जैसे अब गर्म ठंडा कहाँ होता है, सो आप देख लीजिए पोल्स वाले जो एरिया होते हैं, जो पोल्स वाले एरिया वो ठंडे होते हैं, तो वहां पे जो पानी भी बहेगा वो ठंडा बहेगा, बीच हिस्से में आपको गर्म मिलेगा। इसलिए आप देखेंगे यहाँ गल्फ स्ट्रीम, यहाँ आपको रेड मिल गया, यहाँ आपको रेड मिल गया, यहाँ आपको रेड मिल गया, इंडिया ये रहा जैसे, इसके यहाँ पर रेड है, अब ये नीला मतलब ठंडा ठंडा ठंडा, नीचे आप देखेंगे ठंडा, इस तरीके से आपको जो चलता है ठंडा और गर्म जो वो बहता रहता है। ओशन में आपको पता ही है करंट तो चलता ही रहता है हमेशा, कहीं ना कहीं नीचे से फ्रिक्वेंसी चेंज होती रहती है। अब जहां पर ठंडा और गर्म मिल जाए, जैसे मान लो कि ऐसा एरिया है, ये लेब्राडोर वाला जो एरिया है, ये बेस्ट फॉर फिशिंग हो गया, जहां पर आपका कोल्ड प्लस वार्म की मीटिंग हो जाए, यहां पे मीट करें, वो बेस्ट होता है, बेस्ट फॉर फिशिंग, मछली पालन के लिए। यहां पे मछलियां बहुत मिलेंगी। ऐसा गर्म में मछलियां आएंगी तड़फड़ा के ठंडे की तरफ भागेंगे, तो वहीं मछुआरे बैठ के अपना मछलियां निकाल लो, क्योंकि मछलियों को भी तो गर्म पानी से ऐसा उछलती ना, गर्म ठंडे से उछलती, तो वहां पे आपको बेस्ट फॉर फिशिंग मिलता है। आगे चलते हैं बच्चों, पढ़ते हैं और आगे की तरफ। What are the factors affecting India's climate. अब देखिए ये बोल रहे हैं कि इंडिया के Climate को कौन कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं, ये आप बता दीजिए। लगभग वही है, कुछ एक चेंजेस हैं वो पढ़ लेते हैं, फिर आपको बहुत क्लियर आ जाएगा कि Latitude की बात करें Latitude मतलब ये वाली जो लाइन है, जो आपने इक्वेटर की लाइन देखी थी बच्चों, यही लाइन है Latitude की। लेटी हुई लाइन Latitude होती है। ऐसा लेटते आप ऐसे ऐसे तो लेटते नहीं जैसे मैं खड़ा हूं। सो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो पास होता है मिडल ऑफ द कंट्री से, ये हम जानते हैं। इंडिया के बीचों बीच से, यहां से गुजरात से मिजोरम तक पास होता है आपका tropic of Cancer. Comment section में बता दो कितने स्टेट से पास होता है, दो, चार, छह, आठ, दस, बारह, पंद्रह, कितने स्टेट से पास होता है ये बताना है। So from the Rann of Kutch Gujarat से in the west to the Mizoram in the east, मतलब ऐसा मिजोरम इन द ईस्ट, तो लाइन तो ऐसे सीधी है, वो तो हमारा thirty two one four two nine six वो नापने का है, मिजोरम एंड गुजरात। तो आप इस लाइन में आपको कितने स्टेट मिले, मैंने आपको पहले ही बता दिया, दो, चार, छह, आठ, दस कितने हैं। गुजरात से लेकर मिजोरम तक ये पास होता है। सॉरी फॉर my fault कि भाई अरुणाचल प्रदेश तक नहीं है, कंफ्यूज हो गए, डोंट वरी, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। So almost half of the country जो है, एक तो आप समझ लीजिए कि इंडिया का जो दो पार्ट डिवीजन है वो हुआ है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर की वजह से, क्योंकि इंडिया के ऐसा अगर मैं ये आप नक्शा देख रहे हैं तो इसमें आप एक चीज पाएंगे कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो बच्चों ये लाइन है, थोड़ी बहुत टेढ़ी मेढ़ी हो जाए कोई बात नहीं, इधर नॉर्थ इधर साउथ, तो इंडिया को दो हिस्से में बांटने का काम किया ट्रॉपिक ऑफ कैंसर ने। सो इंडिया को जो आप एक चीज समझ सकते हैं जो यहां पे लिखी हुई है कि line south of Tropic of Cancer belongs to tropical of मतलब एरिया। जो ट्रॉपिकल एरिया कैसा रहता है भाई, आप जो ये हॉट एरिया देख रहे हैं, जो आपको इक्वेटर तो ये रहा, पेंसिल नहीं चल रही कोई बात नहीं, मैं इसे रफली बता रहा हूं कि ऐसा इक्वेटर रफ लाइन है बच्चों, मेजर मत कीजिएगा, सो डोंट वरी, टेढ़ी हो गई है कोई बात नहीं, मैं जस्ट ऐसे ही बना रहा हूं, सो प्लीज कोई वैसे मत लीजिएगा सर ने ऊपर नीचे कर दिया। ये इक्वेटर हो गया। अब आप एक चीज समझिए कि आपको वार्म जोन जो है वो गर्म जो जोन है ये आपको ऐसा ट्रॉपिकल, ये आपको ट्रॉपिकल जो रेड से है, तो इंडिया के ट्रॉपिकल के साइड में नॉर्थ का तो पता नहीं, बट आपको साउथ एरिया जो है वो ट्रॉपिकल एरिया में आ गया, मतलब गर्म एरिया में आ गया, और उससे ऊपर का जो है, जो ये एरिया है, और समझ सकते हैं ये आपका जो है वो क्या है बच्चों, सब ट्रॉपिकल है, गर्म है पर उतना गर्म नहीं है जितना ट्रॉपिकल था। तो इंडिया की अगर मैं बात करूं रफ रफ, नॉर्थ हो चाहे साउथ, ट्रॉपिकल में तो आता है, ऊपर वाला सब ट्रॉपिकल में, नीचे वाला जो है वो ट्रॉपिकल में आता है। सो साउथ के पास आप देखेंगे, इसीलिए मौसम जो भाई साहब थोड़ा आपको भयानक सा देखने को मिल जाता है, मतलब नमी नमी से गर्म गर्म, क्योंकि पानी है तो नमी हमेशा बनी रहती है। सो जो साउथ का एरिया है वो आपका आ गया ट्रॉपिक ऑफ कैंसर वाला एरिया जो है ट्रॉपिकल एरिया में, ये बात हम जान गए। बचा हुआ बाकी जो एरिया यानी कि जो नॉर्थ वाला पार्ट था वो आ गया कहां पे, सब ट्रॉपिकल में, ये आपको मैंने बता दिया। एंड इंडिया के जो Climate है, इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि इंडिया के पास ट्रॉपिकल, जो कि साउथ में है, प्लस सब ट्रॉपिकल जो कि नॉर्थ इंडिया का हिस्सा है, दोनों ही फीचर्स हैं, गरम थोड़े कम गरम दोनों ही हैं, ठीक है, दोनों ही फीचर्स हैं। ये लिखा हुआ features of tropical as well as sub tropical climates. अगर आपसे पूछे कि कैसे, तो आप बता सकेंगे कि भाई ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो पास हो रहा है उसकी वजह से हम देख पा रहे हैं कि दो हिस्सों में इंडिया को डिवाइड कर दिया। जो साउथ है वो तो इक्वेटर के पास आ चुका है, तो वो जोन जो है ट्रॉपिकल है, और जो उससे ऊपर बच गया इंडिया, जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ऊपर नॉर्थ का पार्ट है, वो सब ट्रॉपिकल में है। तो इसी तरीके से हम कह सकते हैं कि इंडिया का जो Climate है बच्चों, वो ट्रॉपिकल एंड सब ट्रॉपिकल दोनों फीचर्स के साथ आता है। Altitude का मतलब क्या है? हाइट। मैंने आपको पहले ही बताया Altitude मतलब हाइट। एक ऊंचाई पर आप खड़े हैं, यहां खड़े हैं आप, तो ये Altitude है। ये क्या है? ये Altitude है। Altitude मतलब जैसे कि हिंदुस्तान में देखें तो माउंटेन्स दैट हैव, जिनकी एवरेज हाइट भी सिक्स सिक्स थाउजेंड मीटर या उससे ज्यादा भी होती है, एक अच्छी खासी ऊंचाई पे आप खड़े हैं, तो आप Altitude पे खड़े हैं। आप इस समय Latitude की बात नहीं कर रहे हैं, सो Altitude की बात कर रहे हैं। सो हिमालय जो है, जो एक Altitude का ही एग्जाम्पल है। एक हिमालय क्या करता है हमारे लिए? It prevent the cold winds. Cold wind कैसा होता है बच्चों, देखिए ये जैसे अपना ये एरिया है, ये अपना एरिया है, तो यहाँ क्या है ऐसा, इधर से और इधर से सेंट्रल एशिया की तरफ से आपको जो है वो ठंडी हवाएं चलती हैं। सेंट्रल एशिया की तरफ से ठंडी ठंडी हवाएं आती हैं। हिमालय कहता है मैं खड़ा हूं, तू पार नहीं हो सकता, क्योंकि अगर हिमालय नहीं होते तो ये ठंडी हवा जो है पास हो जाती और दिल्ली, यूपी, पंजाब, हरियाणा तो सिकुड़ के रह जाते, पूरे हिंदुस्तान में टेम्परेचर अलग होता। सो हिमालय ठंडी हवाओं को आने से रोकते हैं, कहां से? फ्रॉम सेंट्रल एशिया से, है ना। कैसे? इंडिया में सब कॉन्टिनेंट इंडिया में घुसने से रोकते हैं। इसकी वजह से क्या होता है, हमें जो है ठंड भी ठीक ठीक मिलती है सेंट्रल एशिया के मुकाबले। सेंट्रल एशिया तो जमा रहता है, हम उनके मुकाबले जमे नहीं है, क्योंकि हमारे हिमालयों ने हमें बचा लिया है। तो अगर आपसे पूछे कि क्यों हमें माइल्ड टेम्परेचर, माइल्ड विंटर्स हमें फील होते हैं, बिकॉज कह देना कि Himalayas are preventing cold winds from entering from sorry entering from Central Asia, ये आप लिख देना, ठीक है। तो ये हो गया, आगे चलते हैं। तो सेंट्रल एशिया आपको ये देख लिया भाई साहब, कजाकिस्तान, आपका तुर्कमेनिस्तान, किर्गिस्तान, तजाकिस्तान, ये है एक दो तीन चार पांच, ये सेंट्रल एशिया से आते हैं। इधर से ये हमारे इधर घुसते हैं, इधर लुधियाना और इस तरफ ये पूरा ये हमारा है, ये हमारा है, तो देख लीजिएगा हमारे जोन की तरफ घुसने वाले एरिया ये है। सो Pressure & Wind की बात कर लें, Pressure & Wind का कैसा है कि धरती घूमेगी, धरती घूमेगी जोर जोर से, आप अगर अपने हाथ को ऐसे चलाएंगे तो आपके आसपास एक हवा फील होगी, तो ये हवा आपको दिख नहीं रही है पर आपको फील जरूर हो रही है कि है भाई साहब, है तो जरूर। आप तेज तेज हाथ हिला के देख लीजिए, आप ऐसे ऐसे करके देख लीजिए, एक हवा आपको आ रही है, मेरे को तो आ रही है, आपको भी आ रही होगी, तो मुझे दिख तो नहीं रही है पर फील तो हो रही है। तो Pressure & Wind System का कैसा है, India lies in the region of north easterly winds. अब नॉर्थ ईस्टर्ली विंड्स में जो है इंडिया आता है, क्योंकि अगर आप देखें इसको मैं ऐसे बांटूं पूरे जोन से, अगर मैं ऐसे आपको ग्लोब के हिसाब से लेता है, इसमें थोड़ा सा मतलब अगर बांटेंगे तो आपको वैसा लगेगा।
इंडिया यहां आता है, मतलब मैं रफली बता रहा हूं। तो ये देखिए, ये आपका नॉर्थ है, ये आपका ईस्ट है, ये आपका साउथ, ये आपका वेस्ट। तो इंडिया किस जोन में पड़ गया? ये पीस में। ये पीस क्या है? नॉर्थ ईस्ट है। तो इंडिया जो आता है वो नॉर्थ ईस्टर्ली विंड्स के उसमें आता है, क्योंकि उधर से हवा का ऐसा रहता है। सो these winds originate, ये हवा कहां से आती है? From sub tropical high pressure belt to the northern of northern hemisphere to southern hemisphere की तरफ। अब क्या होता है, मैं अगर आपको बताऊं एक और एग्जांपल के थ्रू समझिए कि जो एयर है वो आप हमेशा ही ध्यान रखना मूव करती है फ्रॉम हाई प्रेशर, मैं लिख देता हूं high pressure to low pressure, ठीक है। हवा तो मूव करती है ऐसे। अब हमने क्या पढ़ा बच्चों, हमने पढ़ा कि सर आपने ये बताया कि ये जो एरिया आपको दिख रहे हैं ये पोल्स हैं, ये पोल्स हैं। फॉर एग्जांपल ये आपका इक्वेटर है, ये आपका ट्रॉपिकल, ये आपका ट्रॉपिकल, ट्रॉपिकल, ये ट्रॉपिकल, ठीक है। और उससे ऊपर आपने बता दिया सर सब ट्रॉपिकल, सब ट्रॉपिकल, ठीक है। और उससे ऊपर, मतलब मैं ज्यादा नहीं जा रहा, ऐसा ऊपर की तरफ ये आपके फ्रिजिड जोन हो गए। फ्रिजिड मतलब ठंडे जोन, दोनों ही तरफ सेम होता है, फ्रिजिड जोन। अब हवा हमेशा high pressure to low pressure चलती है। हाई प्रेशर बनता है बच्चों हमेशा ही कोल्ड की तरफ, और लो प्रेशर रहता है गर्म की तरफ, हीट की तरफ। अब आप सोच रहे हैं कैसे, पानी को लीजिए, गैस पे गर्म कीजिए, पानी ठंडा था तब तक तो नीचे ही था, है ना, जब गर्म हुआ तो ऊपर की तरफ मूव करने लग गया। तो हवा कैसे हुई, low high pressure to low pressure, low pressure ऊपर बन रहा है हीट कैसे, और फिर वो ठंडा होगा, फिर ऊपर बराबर हो जाएगा, फिर नीचे आ जाएगा। तो हमेशा ही क्या हुआ, आपने देखा कि ट्रॉपिकल के मुकाबले ट्रॉपिकल तो गर्म है, उससे ऊपर ये ठंडा है, उससे ऊपर वो ठंडा है। तो अगर हवा को मैं मूव कराऊं तो कुछ यही डायरेक्शन में मूव करनी चाहिए, हमेशा ही high pressure to low pressure. तो हमेशा ही क्या हो रहा है, आप क्या देख रहे हैं, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर से आपकी जो हवा है वो साउदर्न की तरफ जा रही है। यही लिखा है फ्रॉम सब ट्रॉपिकल बेल्ट, जो क्योंकि ट्रॉपिक्स के ऊपर सब ट्रॉपिक है, उस बेल्ट से नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की जो वो बेल्ट है, देखो अभी भी देख लो, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की बेल्ट है ये सब ट्रॉपिकल, ये रहा, ये लिख रहा, उससे नीचे की तरफ जा रही है जो कि साउथ का है, उससे नीचे की तरफ जा रही है। तो आप देख सकते हैं कि ये गर्म जोन है, ये गर्म ही रहेगा और हवा जो है ऊपर से नीचे की तरफ मूव करेगी ही करेगी। So these winds below southward, नीचे की तरफ जा रही है, मैंने बताया बराबर बात है, कोई डाउट नहीं है। बट गेट डिफ्लेक्टेड, डिफ्लेक्टेड का मतलब यह है कि आना तो इन्हें ऐसे था भाई, हमने तो यही बताया high pressure to low pressure, तो सर नीचे जाती, फिर ये नीचे से ऊपर आती और ये टकरा देती और बढ़िया कुछ काम हो जाता, नया सा कुछ अच्छा सीन हो जाता। बट हुआ क्या सर, ये इधर को मूव कर गई, ये इधर को मूव कर गई, ये इधर को मूव कर गई। सर क्यों?
क्यों? So due to Coriolis force, due to Coriolis force वो रोटेट करके ऐसा कोरियोलिस फोर्स बनी, उसकी वजह से वो अपनी एंगल से डाइवर्ट हो गई। So due to Coriolis force के चक्कर में नॉर्थ से आने वाली हवा जो है वो आपको ऐसे टर्न मिली और साउथ से आने वाली टवा हवा, सॉरी हवा नॉट टवा, हवा जो है वो टर्न मिली। So move towards the equator, low pressure की तरफ ये मूव कर रही है। तो अभी भी ऐसा नहीं कि हाई प्रेशर की तरफ जा रही है, इक्वेटर पे है लो प्रेशर, बट इन्होंने क्या है इक्वेटर पे जानी सीधी चाहिए थी, सीधी ना जाके ये टर्न हो गई है। है अभी भी दोनों लो प्रेशर पे, ध्यान रखिएगा, बट डायरेक्शन से डिफ्लेक्ट हो गए। डिफ्लेक्ट होना मतलब ऐसा टर्न होके मुड़ जाना, ठीक है, due to Coriolis force. So do you know these winds carry little moisture as they originate and blow over land. भाई ऊपर से आ रही थी, ऊपर बर्फीला इलाका था, पानी तो था ही नहीं, तो मॉइस्चर क्या होगा इनके साथ, लिटिल होगा। पानी में ही तो मॉइस्चर मिलता है, ये तो ऊपर से नीचे आ रही, नीचे से ऊपर मतलब ओशियन से अगर जाएंगी तो मॉइस्चर ज्यादा होगा। दैट मींस इसका मतलब ये है कि अगर ये हवाएं ऊपर से चली हैं तो इंडिया तो जो एकदम सूखा एकदम एरिड लैंड होना चाहिए था, बट ऐसा तो नहीं है भाई, सूखा लैंड होना चाहिए था ना, ऊपर से ठंडी हवा आ रही है, कोई पानी नहीं है, तो फिर सर हिंदुस्तान ऐसा एरिड, ऐसा राजस्थान की तरह ऐसा सूखा क्यों नहीं है? तो देख लेते हैं, देख लेते हैं। सो कोरियोलिस फोर्स समझ लीजिए एक अपरेंट फोर्स है, एक ऐसी फोर्स जो कि अपरेंट है, किसकी वजह से होती है, अर्थ रोटेशन की वजह से होती है। इसकी वजह से जो विंड्स हैं वो डिफ्लेक्ट होती है, नॉर्थ से आने वाली इधर राइट को, साउथ से आने वाली लेफ्ट को, इसे हम फेरल्स लॉ भी कहते हैं। ये मैं आपको बता चुका हूं। कोरियोलिस फोर्स यही है कि इनको आना था सीधा, आना था तो सीधा, बट ये इधर मूव कर गई, ये इधर मूव कर गई, अभी भी लो प्रेशर की तरफ है। ये हुआ कोरियोलिस फोर्स की तरफ से, जिसे हम फेरल्स लॉ भी कहते हैं। सो, सर्दियों के टाइम क्या होता है, हाई प्रेशर एरिया जो है वो डेवलप होता है नॉर्थ ऑफ हिमालयाज में। सर्दी मतलब ठंड, और ठंड में होता है हाई प्रेशर। हमेशा लो प्रेशर किधर मिलेगा, हीट की तरफ। हाई प्रेशर मैं अभी भी बता रहा हूं किधर होगा, कोल्ड एरिया में। लो प्रेशर किधर होगा, हॉट एरिया में। ये बहुत बेसिक है, याद रखना बच्चों, बहुत बेसिक है। तो हाई प्रेशर क्या, कोल्ड एरिया, कोल्ड एरिया मतलब हिमालय का, कोल्ड एरिया में हाई प्रेशर हुआ। यहां से कोल्ड ड्राई विंड चलेंगी, सूखी है, कोई पानी नहीं है। कहां से चलेंगी भाई, from high pressure to low pressure, यानी हिमालय से नीचे की तरफ चलेंगी, हिमालय से नीचे की तरफ चलेंगी। So can you identify the low pressure regions? क्या आप बता सकते हैं इनमें से कौन सा लो प्रेशर रीजन होगा? कमेंट सेक्शन में बताना है, ऐसे नहीं। माउंटेन पे लो प्रेशर रहेगा, डेजर्ट पे रहेगा, ओशियन पे रहेगा, या फिर इन सब पर ही लो प्रेशर रहेगा, कहां पर रहेगा? सो इन समर, अगर गर्मी की बात करें, सिचुएशन उल्टी हो जाती है। उल्टी का मतलब क्या है भाई साहब? अभी क्या था, हिमालयाज यानी कि कोल्ड एरिया में आपका क्या बना बच्चों, हाई प्रेशर। समर जब आएंगी तो आपका इधर बनेगा, ओशियन की तरफ बनेगा आपका क्या, हाई प्रेशर, और इधर बनेगा, जमीन पे बनेगा लो प्रेशर। सर ये क्यों? तो देखिए एक बेसिक सी मैं और बात बता दूं आपको कि जो लैंड है ना बच्चों, जो लैंड की जो फीचर है और जो ओशियन का जो फीचर है वो समझ लीजिए। एक और बात, एक और बहुत बेसिक मंत्र है, जो लैंड है वो हीट भी होती है क्विकली और कूल्स भी होती है क्विकली, जल्दी गर्म जल्दी ठंडी, ठीक है, जल्दी गर्म जल्दी ठंडी। और वहीं अगर ओशियन की बात करूं तो ये स्लोली, ये भी स्लोली, ठंडा भी धीरे धीरे, गर्म भी धीरे धीरे। तो अब यही चीज आपको फैक्टर समझ में आएगा कि भाई जब प्रेशर हाई प्रेशर रहा तो ऐसा सर्दियों में हीट ठंडी रहेगी तो ऊपर से आई होगी, और यहां पर ये क्विकली हो रही है तो ये रिवर्स भी होगा क्योंकि हाई प्रेशर फिर चेंज होगा। तो अब देखिएगा, समझिएगा ध्यान से, समर में क्या हुआ, सिचुएशन रिवर्स हो गई, यानी कि गर्मियां जब पड़ी होंगी तो आपको सीधी सी बात है हाई प्रेशर किधर बनेगा। अब ध्यान से सुनिए मैं क्या कह रहा हूं, सर्दियों में ठंडा रहता है जमीन का क्योंकि जल्दी ठंडी होती है, और गर्मियों में आपको देखेंगे कि भाई जो लैंड है वो गर्म भी जल्दी होती है। अब लैंड जब सर्दियों में ठंडी ज्यादा थी, मतलब भूल जाओ, कंफ्यूज मत हो, कंफ्यूज मत हो, अब सिंपल समझो, जब विंटर है तो ठंड यहां हिमालय के पास होगी तो यहां से यूं चलेगा। जब समर आएंगे तो ऊपर मैंने क्या बोला, ये क्विकली हॉट भी होती है, गर्म होती है, तो यहां पर तो पहले तो सर्दियों में हाई प्रेशर था, अब हाई प्रेशर तो इधर मूव हो जाएगा ना बच्चों, अगर उधर गर्मी बन गया, उधर गर्म हो गया तो अब यूं चलेगा, तो पानी उसके मुकाबले ज्यादा ठंडा रहेगा, गर्मियों में पानी ज्यादा ठंडा रहेगा। अब समझ गए हैं, चलिए आगे। In summer low pressure area कहां बनता है बच्चों, ओशियन के पास। Over sorry low pressure area तो अंदर बनेगा, अब ठंडा बनेगा समुद्र के पास। सो, अंदर जो एशिया का जो इंटरनल हिस्सा है वहां बनता है, अब गर्म भी होती है in as well as in north west India. So air करती है move from South Indian Ocean. क्यों? क्योंकि मैंने क्या बताया, अब जो है हाई प्रेशर ओशियन की तरफ क्रिएट होगा। कब? इन समर्स, इन समर्स। और अगर यही बात कर ले इन विंटर्स की तो हाई प्रेशर यहां। अब आप देख सकते हैं हाई प्रेशर कब कहां है, मैं लिख देता हूं आपको। यहां लो लो प्रेशर और यहां लो प्रेशर। तो विंटर में आपको लो प्रेशर मिलता है ओशियन के पास, जो कि रिवर्स होती है कंडीशन समर में आपको देखने को मिलती है। तो आगे बढ़ते हैं बच्चों, एयर मूव कैसे करेगी आप सभी को पता है, साउथ ईस्ट डायरेक्शन में मूव करती है और उसके बाद वो इक्वेटर को क्रॉस करते करते टर्न होती है राइट की तरफ, क्योंकि आपको बताया कोरियोलिस फोर्स की वजह से, and over the Indian subcontinent. वो पूरा ही आपको जो पिक्चर है मैं आपको दिखा देता हूं, देख लीजिए। आपकी विंड आते आते ऐसे मूव कर रही है और ये ऐसे मूव कर रही है, ठीक है। सो विंड डिफ्लेक्ट हुई है किसकी वजह से, कोरियोलिस की फोर्स से। ये वजह से भूलना नहीं है बच्चों, ये याद रखना।
सो क्या हुआ कि जब आपने इक्वेटर को क्रॉस करते हुए देखा विंड को, तो वो क्या होगी, राइट की तरफ टर्न हुई है, सॉरी वो ऊपर जा रही है, बट मैं इंडियन के नक्शे के हिसाब से बता रहा हूं कि वो इक्वेटर को क्रॉस करते हुए कहां जाएगी बच्चों, crosses the equator turns right towards low pressure area. तो वैसे तो अगर आप उस ग्लोब को देखेंगे तो आपको ये समझ आएगा कि यहां से ऐसे विंड ऐसे मूव कर रही है, ये भी ऐसे चल रही है, ये भी ऐसे चल रही है, ये भी ऐसे, ये भी ऐसे, तो मूव तो लो प्रेशर में कर रही है। तो इक्वेटर क्रॉस करने के बाद वो राइट की तरफ टर्न करती है और इंडियन सबकॉन्टिनेंट के वहां से जो वो ऊपर से ऐसे चल रही होती है। ठीक है, आगे देखते हैं, ये जो हवाएं हैं जो ये चल रही हैं, डिफ्लेक्ट होकर चल रही हैं, इन्हें हम क्या कहते हैं, साउथ वेस्ट Monsoon विंड्स कहते हैं। साउथ वेस्ट Monsoon विंड्स क्यों कहते हैं? क्योंकि आपने देखा गर्मियों में ये साउथ वेस्ट की तरफ से चल रही हैं, क्योंकि इंडिया का नक्शे के हिसाब से देखेंगे तो ऐसे मिलेगा, बट अगर ओवरऑल देखेंगे तो आपको वो डायरेक्शन अलग मिलती है, हम तो एक साइड में है। ठीक है, सो ये साउथ वेस्ट Monsoon विंड है, ये ओशियन के ऊपर से बहती है, मतलब यहां से बहती है तो अपने साथ मॉइस्चर लेके जाती है। इसी वजह से जो है यहां पर आपको रेनफॉल देखने को मिलता है, यहां रेनफॉल देखने को मिलता है, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया। पानी उठाया, पहाड़ों से टकराई, पानी फैला दिया। ठीक है, इन्हें साउथ वेस्ट Monsoon विंड क्यों कहते हैं? क्योंकि ये साउथ की तरफ से चलती है, साउथ वेस्ट की तरफ से चलती हैं। अब आ गए हमारे सीजन। सीजन होते हैं बच्चों चार, एक ठंडा सीजन कोल्ड वेदर, दूसरा हॉट, तीसरा Monsoon का एडवांस प्री Monsoon, दूसरा यानी Monsoon का आना, प्री क्या ऐसा Monsoon आ ही गया, और चौथा है Monsoon का वापस जाना यानी कि Retreating Monsoon. तो जो आया है वो जाएगा भी। चार सीजन आपको देखने हैं, एक एक करके पढ़ते हैं। वेदर सीजन को देख लेते हैं। कोल्ड वेदर सीजन कैसा है, विंटर का है, मिड नवंबर से जो है फरवरी तक चलता है ये। और आप सभी जानते हैं दिसंबर एंड जनवरी जो है वो कोल्डेस्ट मंथ होते हैं बच्चों नॉर्दर्न पार्ट में। यहां पर जो टेम्परेचर होता है वो डिक्रीज करते हुए जाता है फ्रॉम साउथ टू नॉर्थ तक। अगर आप यहां से चलना शुरू करेंगे टिल लेह तक तो आपको मिलेगा कि टेम्परेचर जो है वो काफी ठंडा है। साउथ में आप कहीं से चलिए, वहां से आपको लेह तक जाते हुए आपको पता चल जाएगा कि टेम्परेचर डिक्रीज हुआ है। ठीक है, जो एवरेज टेम्परेचर है बच्चों चेन्नई में वो रहता है करीबन 24 से 25, और वहीं नॉर्थ इंडिया में नॉर्मली रहता है ठंड में 10 टू 15 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, 10 टू 15 डिग्री सेल्सियस। नॉर्थ इंडिया में और हिमालय पर्वत के ऊपरी इलाकों में आपको बहुत कॉमन मिलेगा फ्रॉस्ट, ओस, जैसा आप देख रहे हैं। ये पत्तियों पर सुबह सुबह पेड़ों पर मिलना बहुत कॉमन सी बात है। ठंडा मौसम होता है तो वो आके ड्रॉपलेट्स इस पे गिर जाती हैं। इस ठंड के सीजन में आप देखेंगे कि आपको नॉर्थ ईस्ट ट्रेड विंड जो वो चलती हैं। नॉर्थ ईस्ट ट्रेड विंड का मतलब ये है कि नॉर्थ ईस्ट साइड से जो आप देख रहे थे ना विंड्स ऐसे आ रही थी इंडिया के नॉर्थ ईस्ट साइड से जो चलती हैं, कहां से चलती है? फ्रॉम लैंड टू सी। भाई नॉर्थ ईस्ट में ओशियन तो है ही नहीं, तो फ्रॉम लैंड टू सी चलेंगी। So can you answer most part of continent is having dash season? कैसा मौसम रहता है most part of season continent में, इंडिया में कैसा रहता है? कमेंट सेक्शन में बताना है, ये आपके लिए एज अ कमेंट वर्क है, एज अ कमेंट वर्क है, आप बताएं कि कैसा रहता है।
बढ़ते हैं आगे की तरफ। लैंड ब्रीज सी ब्रीज क्या होता है? तो लैंड ब्रीज का मतलब है जब लैंड से हवा सी की तरफ चले, सी ब्रीज का मतलब है जब सी से लैंड की तरफ हवा चले। जब सी से लैंड की तरफ चले इसे कहते हैं अपना सी ब्रीज, और लैंड से सी की तरफ चले इसे कहते हैं लैंड ब्रीज। ठीक है, आगे मैं बता दीजिए, मैं देख लूंगा। So some amount of rainfall occurs on Tamil Nadu coast. अब अब मैंने आपको क्या बोला, नॉर्थ ईस्ट साइड से चल रहा है। सो नॉर्थ ईस्ट साइड से चलने का मतलब आप समझ चुके हैं कि आपको इधर से विंड्स आ रही हैं। ठीक है, तो तमिलनाडु का जो कोरोमंडल कोस्ट है उसको पानी मिला जब जब सर्दियां थी, सर्दियों में मिलता है तमिलनाडु के कोरोमंडल कोस्ट को पानी। कमेंट सेक्शन में बताओ कैसे, कैसे मिला, क्या बात कर रहा है रे बाबा, अब आपको भी यही बताना है। तो देखिए Why On Tamil Nadu coast. अब क्या होता है, जब विंड्स ऐसे आ रही होती हैं तो ये ऊपर से तो जमीन थी, तब तक तो मॉइस्चर पानी नहीं था, बट यहां से तो पानी गैदर करना शुरू किया। और जब यहां पे इन कोस्ट, ये जो यहाँ पे पहाड़ियां हैं, जो हिल्स हैं, उनसे जब टकराती हैं ऐसे, क्योंकि पानी कब टकराता है, मैंने आपको बोला ना, पानी अगर ऐसी डायरेक्शन है और हिल्स भी अगर ऐसे ही हैं, कभी जिंदगी में बारिश नहीं होगी। बट अगर हिल्स ऐसे हैं तो बिल्कुल बारिश होगी। तो यहां पर जब ये ऐसे आती हैं तो यहां टकराती हैं, इसीलिए सर्दियों में कोरोमंडल कोस्ट पे यानी तमिलनाडु पर आपको बारिश देखने को मिलती है। वहीं नॉर्दर्न पार्ट की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि यहां पर हाई प्रेशर रीजन था, इसीलिए विंड्स यहां से चल रही थी। तो यहां जो वेदर होता है वो साफ होगा, टेम्परेचर भी ठंडा ठंडा होगा, ह्यूमिडिटी तो बिल्कुल ही ना के बराबर होती है, एंड हवाएं भी कभी ठंडी कभी मस्त मस्त ऐसे चल रही होती हैं। ठंड का मौसम है बच्चों। कोल्ड वेदर सीजन की बात करें तो हमें कुछ नोटिस होता है, क्या देखने को मिलता है कि साइक्लोनिक डिस्टर्बेंस आते हैं। साइक्लोनिक मतलब ऐसा रिदमिक सीजन में आते जाते हैं, मतलब आ रहे होते हैं, आ रहे होते हैं, पीछे से आ रहे होते हैं। ऐसा डिस्टर्बेंस मतलब कुछ अपने डिस्टर्ब करने को आ रहे हैं, हमें डिस्टर्ब करने को आ रहे हैं। किधर से आते हैं? फ्रॉम वेस्ट साइड से आते हैं, नॉर्थ वेस्ट साइड से आते हैं। मतलब कि अगर मैं इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में अगर मैं बात करूं तो मेरी बात सुनो, नॉर्थ एंड नॉर्थ वेस्ट, ये आपका नॉर्थ है, ये आपका नॉर्थ वेस्ट हो जाता है, इधर से आ रहे हैं। बट एक्चुअल में ये ओरिजिनेट कहां हुए, कमेंट में बताइए कहां ओरिजिनेट हो सकते हैं विंड्स, कहां से। तो देखिए ऐसा होता है, जैसे मान लीजिए इंडिया है, ये इधर अफगानिस्तान पाकिस्तान, इधर ये आपका मेडिटेरियन सी, यहां पर ये विंड्स जनरेट होती हैं, ये यहां से पास होती होती इंडिया में जो एंटर कर जाती है ना, ये ऐसे आती हैं। So north and north west side से आ रहे हैं ये डिस्टर्बेंसेस, आपको इसकी जानकारी मैं पूरी दूंगा। So can you identify the place where these low pressure system originate? तो ये लो प्रेशर सिस्टम कहां ओरिजिनेट हुआ होगा, ये आपको बताना है। ये आपको बताना है कि low pressure originate system originate कहां हुआ होगा। तो देखिए मेडिटेरियन सी में यहां से ऐसा हुआ, ये ऐसे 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 क्रॉस करके इंडिया को ऐसे चलती है ये हवाएं, इन्हीं की बदौलत जो है वो साइक्लोनिक डिस्टर्बेंस बनते हैं। तो यहां क्रिएट हुआ मेडिटेरियन सी में। सो ड्यू टू दिस, इसकी वजह से क्या हुआ, प्लेन्स एरिया में सर्दियों में जो है आपको बारिश देखने को मिल जाती है एंड स्नोफॉल देखने को मिलती है माउंटेन्स में। प्लेन्स में बारिश, स्नोफॉल माउंटेन्स में। क्या हुआ देखो, ऐसे हवाई आपकी ऐसे चल रही थी, आपकी तो नॉर्थ ईस्ट से ऐसे जा रही है, ये ऐसे जा रही है, ये इससे टकराएंगी टकराएंगी, ये इनको फोर्स करती पानी दे पानी दे पानी दे रहे, तो पानी जैसा गिरता है, इसलिए गिरता है। So total amount of winter rainfall जो है उसे क्या कहते हैं, महावत का पानी कहते हैं। सर्दियों में जो वर्षा होती है, जो रेनफॉल होती है, उसे महावत का पानी बोला जाता है। आप समझ गए कि नहीं समझ गए? ऐसे वो तो ऐसे आ रही हवाएं, ये ऐसे चल रही है नॉर्थ ईस्ट की, ये इनसे टकराएंगे तो थोड़ी बहुत बारिश तो ऐसा होगी, तो प्लेन एरिया में बारिश हो गई और वहां बर्फीले इलाके में, क्यों? क्योंकि सेंट्रल एशिया में फिर बर्फ है, ठंडा है, तो ठंडे से तो यही आ सकता है। So this rainfall is very important for rabi crops. रबी की जो फसलें होती हैं, जैसे कि एग्जाम्पल दीजिए आप, बहुत आसान है, काफी फेमस फसल है, ग्रीन रेवोल्यूशन में काफी इंपैक्ट पड़ा था। कमेंट में बताइए कौन कौन सी रबी क्रॉप्स होती हैं। वहीं पेनिनसुलर एरिया की बात करूं, मतलब आपका ये एरिया जो पेनिनसुलर एरिया, ये जो डेक्कन प्लेटू का थोड़ा अप का एरिया देखें, ये ऐसा एरिया देखें, सो इस एरिया में क्या मिलेगा आपको, मॉडरेटिंग टेम्परेचर मिलेगा। क्यों? ओशियन पास में है, तीन साइड से पानी घिरा हुआ है, तो यहाँ जो टेम्परेचर आपको दिख रहा है, जो इन्फ्लुएंस दिख रहा है, वो बहुत मॉडरेटिंग मिलेगा। जो इन्फ्लुएंस मिलेगा सी की वजह से बहुत मॉडरेटिंग हो जाता है, इसलिए यहाँ पर वो कंडीशन देखने को नहीं मिल रही जो नॉर्थ में हो रही है कि बर्फबारी और ये सब। बात कर लेते हैं एक और टॉपिक की, गर्मी जा चुकी है, अभी तो नहीं है पर समझ लेते हैं। मार्च से मई का महीना होता है, उफ गर्मी, आप समझ सकते हैं। हाईएस्ट जो टेम्परेचर देखने को मिलता है वो मार्च और मई में आपको देखने को मिला 38 डिग्री सेल्सियस डेक्कन प्लेट्यू वाले जोन में। डेक्कन प्लेट्यू वाला जोन आप देख सकते हैं, ये जो जोन है यहाँ पे भीषण गर्मी आपको देखने को मिलती है। अप्रैल में गुजरात में और एमपी में आपको टेम्परेचर 42 डिग्री सेल्सियस मिल जाएगा। मई की बात करें नॉर्थ वेस्ट एरिया राजस्थान की तरफ तो 45 डिग्री, क्योंकि है ही गर्म एरिया। और इस गर्मी की एक खास बात यह भी है कि यहां गर्मी के सीजन में एक तेज हवा चलती है जिसे हम क्या कहते हैं प्यार से, लू कहते हैं। ये काफी तेज होती है, हेलमेट तक उड़ जाते हैं, कपड़े तक उड़ जाते हैं, आदमी के मुंह में इतनी मिट्टी भर जाती है भाई साहब क्या कहना। स्ट्रॉन्ग घस्टी डस्ट भरी धूल भरी आंधियां बहुत तेज और सूखी चलती हैं, होठ फट जाते हैं। लू में आप चल के देखिए आपके होठ के पते नहीं रहेंगे, लापता हो जाते। तो ये होता है लू में। तो जैसे ये अम्मा जी हमारी चल रही हैं, ये है। सो ये जो गर्म हवाएं हैं ब्लोज ओवर नॉर्थ इंडिया में चलती है, नॉर्थ वेस्ट इंडिया में चलती है, राजस्थान की तरफ, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब इस तरफ चलती हैं। दिन के समय चलती हैं लू। क्या आप जानते हैं डस्ट स्टॉर्म्स जो होते हैं वो बहुत कॉमन होते हैं मई के महीने में आने के लिए नॉर्थ इंडिया में। नॉर्थ इंडिया में जो लू है वो मई के महीने में बहुत ज्यादा चलती है, गर्म हवाएं होती हैं, काफी स्ट्रॉन्ग हवाएं हैं, ड्राई विंड्स हैं, आप समझ चुके हैं। So this is the reason for the local thunderstorm. जो लोकल जो आपने देखे हैं जो ऐसे चलते हैं ना, हल मूसलाधार ऐसा चलता है भाई साहब, मौसम जो बिगड़ता है वो बिगड़ता है इन की वजह से, इन लू की वजह से। So these thunderstorms are associated with क्या आता है इनमें, वॉयलेंट बहुत तेज आंधी आ, मतलब और बहुत तेज बारिश, टोरेंशियल मतलब मूसलाधार बारिश, डाउनपोर मतलब पानी का गिरना, और ओले गोले भी आते रहते हैं। वेस्ट बंगाल में इन्हीं लोकल थंडरस्टॉर्म्स को कहा जाता है काल बैसाखी।
वेस्ट बंगाल में क्या कहते हैं बच्चों? काल बैसाखी कहते हैं। क्या कहते हैं? काल बैसाखी कहा जाता है। Towards the ending of this season, जब ये गर्मी का महीना खत्म हो रहा होता है, सीजन खत्म हो रहा होता है, तो Monsoon कहता है मैं आ जाऊं, may I come in. Pre monsoon आता है, प्री Monsoon दिखेगा, अभी Monsoon नहीं है, Monsoon दिखेगा किसमें? एडवांसिंग में। प्री Monsoon आता है कहां पर? केके, कर्नाटका एंड केरला, जहां पर होते हैं आम की फसल, जिस आम की फसल को ये मौसम में जो प्री Monsoon शावर है वो पानी देता है, जिसकी वजह से मैंगोज पक जाते हैं। इसी को कहते हैं बच्चों मैंगो शावर, मैंगो शावर। तो आप देख सकते हो हमारा भाई साहब आम हुआ है, बधाई दीजिए, चलिए बधाई दीजिए, बधाई देना बनता है, आम हुआ है भाई साहब, इतनी मालूम कितना पैसा खर्च हुआ इस गुब्बारे फुलाने में, तो काफी लगा बैलून में। Next is advancing monsoon. Advancing monsoon मतलब अब Monsoon प्री तो हो गया, मतलब Monsoon आ तो गया है, अब अपना रुतबा दिखाएगा। सो बाय अर्ली जून तक लो प्रेशर एरिया बन जाता है पूरे नॉर्थ एरिया में, नॉर्थ प्लेन्स में जो है लो प्रेशर एरिया बन जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, ट्रेड विंड्स जो है वो आ जाती हैं of southern hemisphere. Southern hemisphere जो ट्रेड विंड चल रही है, मतलब कि ऐसा कैसे, इधर से साउथ वेस्ट ट्रेड विंड्स आ रही थी, ठीक है, इधर हाई प्रेशर है, इधर क्या है लो प्रेशर डेवलप है, इधर लो प्रेशर है। अब हवा तो हमेशा high pressure to low pressure move करती है, हाई प्रेशर को मौका मिल गया ऊपर आने का, क्यों? क्योंकि ऊपर लो प्रेशर है। सो हाई प्रेशर वाले दीदी चल ऊपर लो प्रेशर है, तो आ गई ऊपर। इसकी वजह से जहां भी लो प्रेशर रहेगा वो हमेशा अट्रैक्ट करेगा, क्योंकि लो प्रेशर कैसा है ऐसा भूल जाओ, कहीं पर हवा की कमी है, कहीं पर हवा बहुत ज्यादा है, अर्थ पे बैलेंसिंग तो होनी है हवा की, तो हमेशा ज्यादा वाली बोलेगी चल कम वाली जगह पे चलते हैं, तो हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर मूव करेगी, फिर वो इक्वल सा हो जाता है, ऐसे मतलब पूरा प्रोसेस चलता रहता है। So it originate over South Ocean, South Ocean में होती है, उसके बाद इक्वेटर क्रॉस करती है, इंडिया का जैसा अपना ऐसा इधर रहता है ना इक्वेटर, तो इधर से ही ओरिजिनेट होती है, नीचे से ऐसा ये क्रॉस करके इक्वेटर को इंडिया की तरफ पहुंचती, ठीक है, यही मैं आपको समझा रहा हूं। After crossing equator south east trade winds blow in south west direction. अब क्या हो रहा है आप देखिए कि अगर वो तो वैसे मूव हो रही है, पर आपका ये इक्वेटर है, ये ईस्ट किधर से था, ऐसे था, ऐसे था, अब ये डिफ्लेक्ट होके कैसा हो रही है, ये साउथ वेस्ट डायरेक्शन की तरफ मूव कर रही है। कोरियोलिस फोर्स जाना ऐसे था, मुड़ा दिया उस तरफ, तो जाए साउथ ईस्ट से आने वाली अब कहां मूव कर रही है, साउथ वेस्ट। तो इंडिया का तो यही इधर ही है ना इक्वेटर के ऊपर, तो अब इंडिया को तो इधर से मिलेगा। तो दे एंटर्ड इंडियन पेनिनसुला, तो इंडियन पेनिनसुला मतलब जिधर तीन पानी से घिरा हुआ है, तीन हिस्से से, तो इंडियन पेनिनसुला में एंटर कर गई, ठीक है ना, समझेगी नहीं। ऐसे जाने वाली हवा ऐसे तो मूव कर रही थी उस इक्वेटर के पास, ये यहां से टर्न करके ऐसा इधर हो गई, तो इंडिया उधर ही है, साउथ वेस्ट की तरफ से एंटर करके इंडिया में घुस गई, तो इसीलिए इनको बोला गया साउथ वेस्ट Monsoon, क्योंकि हमको किस दिशा से Monsoon मिला, हमको किस दिशा से ये सीजन आने वाला है बारिश का, साउथ वेस्ट की तरफ से, इसलिए साउथ वेस्ट Monsoon. अगर वो डिफ्लेक्ट नहीं होती तो शायद साउथ ईस्ट बन जाता, शायद साउथ ईस्ट बनता। So these winds are strong and blow at an average velocity of 30 kilometre per hour. तो ये साउथ वेस्ट Monsoon जो विंड्स हैं बच्चों किस रफ्तार से चल रही हैं, 30 kilometre per hour. In the early season जब शुरुआत होती है, विंडवर्ड साइड कौन सा होता है, इधर से हवा चल रही है, साउथ वेस्ट। चलो शीट पे ही समझाते हैं लीवर्ड एंड विंडवर्ड का, सुनिएगा ध्यान से। हवा नीचे से ऊपर की तरफ आ चुकी है, साउथ वेस्ट Monsoon विंड्स कहते हैं, नहीं साउथ वेस्ट Monsoon विंड्स कहते हैं, बिल्कुल कहते हैं, आप मानते भी हैं। ये वेस्टर्न घाट, ये ईस्टर्न घाट। अब मुझे आप सिंपल सा बताओ, अगर ये ऐसे जा रही हैं तो पानी इस तरफ से टकराएगा, तो जिस तरफ से पहाड़ फेस कर रहे हैं इसे कहते हैं बच्चों विंडवर्ड साइड, विंड की दिशा वाला चेहरा, जिस तरफ से विंड आ रही है। और ये जो इसका बैकवर्ड साइड है इसे कहेंगे हम लीवर्ड साइड, उसकी पीठ, पहाड़ की पीठ। अगर हवा इधर से आ रही है तो ये जो मेरा फेस है ये विंडवर्ड है और बैक जो है वो लीवर्ड है, बैक जो है वो लीवर्ड है। तो वेस्टर्न घाट जो उसके विंडवर्ड में है उनको बहुत अच्छी बारिश मिलती है, मोर देन 250 सेंटीमीटर। बताओ समझ में आया नहीं? बहुत लॉजिक से समझाया है, बहुत लॉजिक से, कोई भी चीज ऐसी नहीं जो आपको बिना इलॉजिकल ऐसे बता दी हो, पूरे लॉजिक से समझाए। So maximum rainfall north east part Mawsynram में मिलता है, ये मैं आपको बता चुका हूं, ओवर 400। क्यों हुआ? क्योंकि वहां भी पहाड़ियां हैं, ये ऐसे पास होके जाती है, उससे टकराती है, फिर मूव करती है ना गंगा वैली पर, बताया था कि नहीं? So rainfall in the Ganga valley decrease होगा, बिल्कुल बताया। पहाड़ी से डिक्रीज होने, पहाड़ी से गिरा, पानी उधर झड़क गया, अब मूव करेगी तो पानी कहां से मिलेगा? क्योंकि गंगा वैली भी ऐसे है और ये मूव भी ऐसे कर रही है, तो डिक्रीज होगा फ्रॉम ईस्ट टू वेस्ट, होगा कि नहीं होगा? शत प्रतिशत हैंड्स प्रूव्ड किया कि नहीं किया? एक एक लाइन को आपको मैप के थ्रू समझाकर पूरा खत्म करके आया कैसे क्या है। सो Retreating क्या है? रिट्रीट मतलब होता है जाना, अब Monsoon जाएगा, ठीक है। सो ड्यूरिंग अक्टूबर नवंबर की बात करें तो जो साउथ वेस्ट Monsoon विंड्स आया था, अब क्या है, जितना पानी लेके आया था भाई साहब उतना तो गिरा दिया। देखिए मैं गेम जैसे मान लो मैं खा पी के आया, अभी जितनी देर बोला बोला, अभी पेट में खाना नहीं तो मैं क्या होएगा, कमजोर होऊंगा, कमजोर होऊंगा तो मैं कहूंगा फिर वापस खाना खाने चल रहे हैं, ठीक है ना। यही तो कहेंगे भाई हम खेलने जाते हैं तो हम खाना पीना खा के जाते हैं, जब भूख लगती है तो वापस घर को जाते हैं। तो ये अब क्या इसका जितना पानी था सब गिर गया, अब ये हो गया वीक, और ये क्या करेगा, स्टार्ट विड्रॉइंग, मेरे को नहीं खेलना रे अभी इंडिया के में भाई अपना पानी बचा ही नहीं, अपन चलो वापस, तो ये वापस जाना शुरू करेगा। So by the beginning of October की शुरुआत में Monsoon जो है वो धीरे धीरे नॉर्दर्न प्लेन से अपने आप को पीछे खींचना शुरू कर देता है। अक्टूबर नवंबर के महीने तक आते आते, जब तक सर्दियां आली, जब तक आते आते जो है आपको क्या मिलेगा, पीरियड ऑफ ट्रांजिशन। ट्रांजिशन कैसा, Monsoon का वापस जाना और विंटर का आना हो रहा है, विंटर का आना हो रहा है। तो ट्रांजिशन पीरियड है ना, Monsoon का जाना विंटर का आना, चेंजिंग पीरियड हो रहा है। तू मेरी ड्रेस ले रहे, आज से तू विंटर, मैं अपना बाहर। So from rainy to dry winter season का जो है अब दौर आ गया है। So the retreat of monsoon is marked by, जब Monsoon वापस जाए तो क्या मिलेगा, साफ बादल, आसमान, टेम्परेचर गर्म।
राइज इन टेम्परेचर क्यों मिलेगा? अभी देखो, अभी इधर भी लफड़ा होएगा, बोले सर आपने बोला सर्दी, सर्दी में तो ठंडा होता है, तो भाई साहब एक बात बताइए, भरी भरी सर्दियों में दिसंबर हो चाहे जनवरी, दिन में कैसी गर्मी पड़ती रही? माँ बाप ऐसा सरसों का तेल लगा के बच्चों को ऐसा कपड़े के माफिक सुखा के रखते नहीं क्या? बच्चे एकदम एकदम तेल लगा के काला कर देते बच्चे को। देखा होगा आपकी मम्मी ऐसे रगड़ रगड़ के सर्दी में लिटा के चलते खाट पे। हम तो ऐसे ही पैदा हुए, हम ऐसे ही बड़े हुए, तो हमें यही चीज एग्जाम्पल समझ में आता है कि सर्दियों में आपको दिन में जो टेम्परेचर है वो गर्म मिलता है, सो डे का जो टेम्परेचर है वो हाई रहता है। और रात तो भाई साहब ऐसी कि कुछ पूछो मत कैसी, जहां एक बेड पे दो बहन भाई सोते तब तो इन्होंने भाई पापा मम्मी सबको एक ही में आ जाओ, गर्मी सर्दी। रजाई में घुसते देखा कितने बच्चे ऐसे रजाई में घुसते, कोई गर्म करके दे दे रजाई, रातें ठंडी दिन गर्म, ये होती है सर्दी। So due to high temperature and humidity weather जो है वो बड़ा ही बुरा लगता है कि क्या वेदर है यार अक्टूबर नवंबर में, दिन में गर्मी रात में सर्दी। माँ बाप भी बोलते हैं ऐसा, हिंदी वाणी में बोलते हैं, आपने सुना होगा कि चढ़ती हुई सर्दी और उतरती हुई सर्दी दोनों खतरनाक है। मतलब जब सर्दी आने को हो, जब सर्दी जाने को, वेरी डेंजरस, बच्चे बीमार पड़ते बहुत। तो ये ऑप्रेसिव मतलब बहुत भयानक, बहुत बेकार सा टेम्परेचर होता है। इस अक्टूबर में इस टेम्परेचर का होना कहलाता है अक्टूबर हीट। यानी अक्टूबर हीट का मतलब क्या है सर? अक्टूबर हीट का मतलब यह है कि अक्टूबर में रात तो होंगी ठंडी और दिन होंगे बहुत गर्म, यही है अक्टूबर हीट, जो सहने लायक नहीं है, ठीक है। So now low pressure conditions over north western India बनती है, they get transfer to Bay of Bengal. क्यों होंगे बे ऑफ बंगाल? अब बताइए भाई, सर्दी आ गई, सर्दी आ गई, अब विंटर आ गई, विंटर आ गई तो इधर क्या बन गया? हाई प्रेशर बन गया। लो प्रेशर किधर आ गया? इधर आ गया। लो प्रेशर किधर आ गया? इधर आ गया। इधर ही तो है Bay of Bengal. Low pressure आ गया कि नहीं आ गया? सो लो प्रेशर क्या चेंज हो गया? बे ऑफ बंगाल की तरफ गया, ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर। यही तो खेल चल रहा है पूरे Monsoon में चल रहा है। So this shift is associated with the occurrence of cyclonic disturbances. तो अगर हम देखते हैं कि बे ऑफ बंगाल की तरफ कैसे लो प्रेशर शिफ्ट हुआ, तो उसकी एक पहचान है कि भाई यहां पे ना साइक्लोनिक डिस्टर्बेंस बनने शुरू हो जाते हैं, साइक्लोनिक डिस्टर्बेंसेस बनने शुरू हो जाते हैं। ऐसे ऐसे यहाँ पे करंट ऐसे ऐसा पानी गरम गरम ऐसा गरम गरम ऐसा फुहार सा मारता है, उधर से पानी आता है, इससे रिफ्लेक्ट करता है, फिर ऐसे ऐसे घुर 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 पानी बढ़ता है, तो इधर पानी टकराते हैं, इधर से इधर इंडियन कोस्ट से पानी टकराते हैं, तो एक चांस ये भी कि इधर डैमेज हो सकता है, तो बिल्कुल होता है। तो सुन लीजिए, so they originate over Andaman Sea. Andaman Sea आपको पता ही है कि भाई इस तरफ है, तो इसकी वजह से गोदावरी कावेरी कृष्णा का जो डेल्टा है उनसे पानी टकराता है, टकराने की वजह से यहां पर घर टूटते हैं, डैमेज होती है प्रॉपर्टी, लोग भी बह जाते हैं, बाढ़ सी आ जाती है। सो कोरोमंडल कोस्ट जो है वो भी इसी वजह से ही पानी प्राप्त करता है जो कि बे ऑफ बंगाल में ओरिजिनेट होता है। आप समझ सकते हैं पिक्चर कि भाई ऐसे ऐसे ओरिजिनेट हो रहा है, तो ऐसे ऐसे चलूंगा मैं, इसको ऐसे रोटेट करूंगा, ये टूटेगा, ये जॉइंट टूटेगा, ये टूटेगा, ये टूटेगा, तो कोस्ट पे लफड़ा रहेगा कि नहीं रहेगा? कोस्ट पे लफड़ा रहेगा, ठीक है, कोस्ट पे लफड़ा रहेगा। सो इधर अगर ऐसे ऐसे ये जनरेट होगा तो आप सोचो ये एक बार, ये एक बार, ये एक बार ऐसे मारता रहेगा, तो यहाँ पानी भी सही इसीलिए मिल रहा है, पानी मिल रहा है, बट ठीक है भाई डैमेज भी होता है। So now next is distribution of rainfall, बारिश का जो डिस्ट्रीब्यूशन है, तो ध्यान से सुनिएगा। पार्ट ऑफ वेस्टर्न कोस्ट, वेस्टर्न कोस्ट बोले तो ये वाला, एंड नॉर्थ ईस्ट इंडिया, इनको मिलता है सबसे ज्यादा बारिश लगभग 400 सेंटीमीटर से ज्यादा। वेस्टर्न कोस्ट पे 250, नॉर्थ ईस्ट में 400, ठीक है। 60 सेंटीमीटर से भी ज्यादा बारिश कम होती है भाई राजस्थान में, लद्दाख में दस सेंट, दस सेंटीमीटर, गुजरात हो गया जो राजस्थान के साथ लगा हुआ है, पंजाब हरियाणा है, कुछ इलाकों में 60 सेंटीमीटर से भी कम बारिश होती है। यहां और यहां तो आपको अच्छे से पता है कि इरिगेशन फैसिलिटीज इसीलिए उपलब्ध की कि भाई उतना पानी नहीं मिल पाता था। तो लेह में आपको दिखेगा बारिश कम, बाकी जो बचा हुआ देश है वहां पर आपको मॉडरेट रेनफॉल मिलता है, बहुत नॉर्मल रेनफॉल देखने को मिलता है। और हमारा आज का है last topic, monsoon as unifying bond. Monsoon ने कैसे दुनिया को जोड़ा है, हमारे हिंदुस्तान को जोड़ा है, तो सुनिए। हिमालय जो है हमको प्रोटेक्ट करते हैं आने वाली ठंडी हवाओं से, ठीक है, आने वाली ठंडी हवाओं से करते हैं, बिल्कुल करते हैं। इसकी वजह से जो नॉर्थ इंडिया है वहां पर टेम्परेचर जो है वो यूनिफॉर्मली हायर टेम्परेचर रहता है, साउथ इंडिया के मुकाबले ठीक ठाक रहता है, बट सेंट्रल एशिया के मुकाबले हम फिर भी माइल्ड है। जो पेनिनसुलर प्लेट्यू है, जो हमारा ये वाला जो जोन है, जो पेनिनसुलर प्लेट्यू है, यहां पे टेम्परेचर रहता है मॉडरेट। कोई बताएगा क्यों इस एरिया में टेम्परेचर क्यों ना ज्यादा गर्म ना ज्यादा सर्दा क्यों रहता भाई? सर्दी मतलब ना गर्म ना सर्द, तो क्यों रहता है? Because due to the influence of the sea from three sides, तीन साइड से पानी को घेर, पानी ने घेरा हुआ है हमें, बिल्कुल सही बात है। Seasonal alterations of the wind system and associated weather conditions, they provide a rhythmic cyclic uh, cycle of season. अब क्या होता है देखिए, विंड का साउथ वेस्ट से जाना, नॉर्थ ईस्ट की तरफ से आना, ये जो आना जाना है ना, ये जो आना जाना है, इसी से तो Monsoon है। Monsoon यही तो है कि भाई गया था तो आएगा वापस। तो इस सब की वजह से जो है सीजनल ऑल्ट्रेशन से Monsoon बना रहता है। नॉर्थ वालों को भी फायदा है, साउथ वालों को भी फायदा है। जो इंडियन लैंडस्केप है, जो हरियाली है, जो जानवरों की लाइफ है, जो इंसान हम पानी के लिए डिपेंडेंट है, वो सब इन Monsoon के आने जाने पर ही डिपेंडेंट है। Monsoon नहीं होता तो ना हमें पानी मिलता, हम मर जाते, ना जीव जंतु को मिलता, ना पेड़ पौधे कल को होते, कुछ नहीं होता। सो Monsoon ने सबको कनेक्ट किया हुआ है। People eagerly wait for this for its arrival. बेशक ईस्टर्न कोस्ट की तरफ इस पे, साउथ ईस्टर्न कोस्ट की तरफ डैमेज हो रहा हो, गोदावरी, कावेरी, कृष्णा डेल्टा पे डैमेज हो रहा हो, बट इसका इंतजार हम सब करते हैं, क्योंकि डैमेज तो है ही है, पर फसल भी तो इसी के सहारे है, फसल भी इसी के सहारे है। सो बाय this हम ये कह सकते हैं कि Monsoon ने पूरे देश को बांटा हुआ है, पानी सबकी जरूरत है और इससे पूरा देश जुड़ा हुआ है, क्योंकि किसान को भी पानी चाहिए, जानवर को भी पानी चाहिए, हमें भी पानी चाहिए, इंडस्ट्री को भी पानी चाहिए, पूरे भारत को पानी चाहिए। तो Monsoon ने इस प्रकार जो हमें कनेक्ट किया हुआ है सबको। उम्मीद है कि आपको ये चैप्टर समझ में आ गया होगा। तो thank you so much बच्चों, बाय बाय, टेक केयर, है ना, ख्याल रखिएगा अपना। ये चैप्टर में अगर कोई डाउट रहे तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। उम्मीद है कि मैं आपकी सारे डाउट सॉल्व कर पाया हूंगा। बहुत छोटा, बहुत आसान टॉपिक था। इनकेस कोई भी दिक्कत परेशानी है तो प्लीज एक बार लेक्चर जरूर देख लीजिएगा। फिर भी रहे तो कमेंट सेक्शन, स्वागत है आप सभी का, मैं जरूर आपकी समस्याओं को हल करूंगा। So thank you so much, bye bye, take care बच्चों, सी यू.